हेलो दोस्तों, jssc परीक्षा में एक बार फिर सबका स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड B.ED की सबसे बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन के द्वारा प्रकाशित किया गया है, जिस बुक का नाम है झारखंड B.ED संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2023। ठीक है, इस बुक के खासियत यह है दोस्तों कि इसमें लगभग 2000 से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि व्याख्यात्मक रूप से सोल्व किया गया है और इसमें पिछले दो सालों का सोल्व पेपर इस बुक में ऑलरेडी दिया हुआ है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि झारखंड B.ED प्रतियोगिता परीक्षा में सामान्य Hindi से पंद्रह प्रश्न आते हैं और जनरल English से पंद्रह प्रश्न आते हैं और शिक्षण अभियोक्ता से चालीस प्रश्न, जबकि तार्किक योग्यता से तीस प्रश्न आते हैं। तो इन सारे सिलेबस के बारे में इस बुक में कंप्लीटली डिस्कस किया गया है। यदि आप इस बुक को ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस बुक का ऑर्डर दोनों माध्यम यानी कि FLIPKART और AMAZON दोनों पर उपलब्ध है। इस बुक का लिंक DESCRIPTION में दिया गया है। हेलो दोस्तों, jpsc परीक्षा और jssc परीक्षा में एक बार फिर सबका स्वागत है। तो आज हम लोग झारखंड सामान्य ज्ञान के अगले अध्याय के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिस अध्याय का नाम है दोस्तों जमीन संबंधित कानून। ठीक है, तो देखिए इस चैप्टर में हम लोग मेनली तीन मेन मेन टॉपिकों के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें से पहला टॉपिक है छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 और दूसरा टॉपिक है संथाल परगना भूधारण यानी कि अनुपूरक उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ उनचास और तीसरा और आखिरी टॉपिक है अन्य राज्यों के भूमि संबंधी कानून। ठीक है, तो चलिए हम लोग अपने पहले टॉपिक से आरंभ करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908। देखिए यहाँ पास इस काश्तकारी अधिनियम का भूमिका के रूप में कुछ दिया गया है। सबसे पहले हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे, तब हम लोग इसके अगले टॉपिक की ओर देखेंगे। देखिए सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बिहार, बंगाल एवं उड़ीसा की दीवानी ब्रिटिश कंपनी को सौंपी गई। झारखंड क्षेत्र में अंग्रेजों का आगमन सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। झारखंड क्षेत्र जंगलों से घिरा था। छोटानागपुर क्षेत्र में मुंडाओं के राजा, ठीक है, खुखरा राजा का राज्य था। ठीक है, पूरा छोटानागपुर पहरा राज्य में विभक्त था। अंग्रेज कैप्टन कैमक के आगमन का विरोध खड़गडीहा, पलामू, छोटानागपुर एवं रामगढ़ के राजाओं ने किया, लेकिन तत्कालीन परिस्थितियों में अंग्रेजों का विरोध संभव नहीं था। ठीक है, देखिए सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक राजस्व का भुगतान चतरा के कलेक्टर को किया जाता था। कंपनी के शासन वाले क्षेत्र में छोटानागपुर के राजा को यह अधिकार प्राप्त था कि वे अपनी प्रशासनिक व्यवस्था परंपरागत रूप से चला सकते हैं।
छोटा नागपुर के महाराजा ने सन सत्रह सौ सतासी में यह रजामंदी दी थी कि कंपनी राजस्व भुगतान में असफल होने पर उनके राज्य या राज्य के किसी हिस्से को नीलाम कर सकती है। देखिए आगे इसके बाद कि वर्ष सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से सत्रह सौ नवासी ईस्वी तक कंपनी के ने राजस्व व्यवस्था को अपने ढंग से स्थापित करने का प्रयास किया था। सर्वप्रथम भारतीय एजेंट की नियुक्ति जिलों में की गई और उसका मुख्यालय मुर्शिदाबाद रखा गया। ठीक है, जिलों की निगरानी के लिए अमील की नियुक्ति की गई थी। तत्पश्चात प्रत्येक जिले में कलेक्टर की नियुक्ति की गई थी, जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू कलकत्ता के अधीन था। ठीक है, आगे है डिसेनियल बंदोबस्ती यानी कि अस्थाई बंदोबस्ती के पूर्व यह विवाद उभर कर सामने आया कि जमींदार या जागीरदार किसे माना जाए। अंततः डिसेनियल बंदोबस्ती जमींदारों के साथ की गई। गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस ने पिछले यहाँ पास दस सालों की समीक्षा में पाया कि जमींदार बंदोबस्ती संबंधित कानून सूचनाएं की पूरी तरह पर्याप्त नहीं है। अतः उसे उसने पुनः वार्षिक बंदोबस्ती को ही जारी रखने का आदेश दिया। 18 सितंबर सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लिए गए अंतिम संकल्प में नागपुर के राजा के लिए प्रेजेंट फुटिंग शब्द का प्रयोग किया गया, जो नागपुर के राजा की हैसियत जमींदारों से अलग बताता है। इन्हीं कारणों से रेगुलेशन का विस्तार छोटा नागपुर में नहीं किया गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि अंग्रेजों द्वारा कई प्रकार के कानून बनाकर प्रशासनिक व्यवस्था को अपने हाथों में लेने का षड्यंत्र किया जा रहा था। इसी क्रम में 4 जून 1809 ईस्वी को थाना व्यवस्था लागू कर दी गई, जिसका नियंत्रण रामगढ़ मजिस्ट्रेट के अंतर्गत था। शेर घाटी में जिले की स्थापना एवं चतरा में कलेक्टेरिएट की स्थापना की गई। इस पूरे क्षेत्र को दक्षिण पश्चिम फ्रंटियर एजेंसी के अंतर्गत लाया गया। दीवानी, फौजदारी और राजस्व न्यायालय की स्थापना कर न्याय दिलाने की प्रक्रिया आरंभ की गई। अंग्रेजों का मुख्य उद्देश्य भू राजस्व की प्राप्ति को सुनिश्चित करना था।
इसके लिए उन्होंने न्यायालयों का उपयोग कर स्थानीय जमींदारों, जागीरदारों एवं रैतों की भूमि की नीलामी की प्रक्रिया आरंभ कर दी। इस नीलामी के लिए रेगुलेशन एक्ट सत्रह सौ तिरानवे में के कानून का सहारा लिया गया। नीलामी के सहारे नए जमींदार एवं जागीरदार खड़े किए जा रहे थे। ये नए जमींदार एवं जागीरदार बिहार, उत्तर प्रदेश, बंगाल एवं उड़ीसा के थे। स्थानीय जमींदारों एवं जागीरदारों का अपने रैतों के साथ सामाजिक संबंध तथा था तथा वे स्थानीय नियमों एवं परंपराओं का निर्वहन करते थे। भू व्यवस्था में भी जनजातीय समाज में प्रचलित नियमों का सम्मान किया जाता था। स्थानीय जमींदार एवं जागीरदार भूहरी एवं मुंडारी खुटहरी भूमि पर किसी प्रकार का कोई हक या दावा नहीं करते थे। नीलामी से बचने के लिए जमींदारों एवं जागीरदारों ने कड़ाई से लगान वसूल करना शुरू किया। रैयत बढ़े हुए लगान को देने की स्थिति में नहीं थे, क्योंकि भूमि की उत्पादकता कम थी और उसके अनुपात में लगान अधिक था। इनके सामने विद्रोह के अलावा और कोई विकल्प नहीं था। सन 1831-32 ईस्वी का कोल विद्रोह इसी अत्याचार की अभिव्यक्ति थी। जमींदार, जागीरदारों एवं अंग्रेजों के प्रशासन के विरुद्ध असंतोष बढ़ रहा था। वे अंग्रेजों की राज व्यवस्था, प्रशासनिक व्यवस्था से संतुष्ट नहीं थे। ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी कि बाहरी जमींदारों एवं जागीरदारों की स्थानीय लोगों ने नृशंस हत्या कर दी और इसकी चपेट में स्थानीय जमींदार, जागीरदार एवं सदान भी आ गए। सन अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में विद्रोह दबा दिया गया, लेकिन ब्रिटिश हुकूमत यह सोचने पर विवश हो गई कि जनजातीय समस्याओं को अनदेखा कर इस क्षेत्र में शांति स्थापित नहीं की जा सकती है। सरकार की ओर से छोटे बड़े कई प्रशासनिक सुधार किए गए, लेकिन ये काफ़ी नहीं थे। न्यायालय के माध्यम से हस्तक्षेप पर स्थानीय जमींदारों एवं रैतों की भूमि को हड़पने की प्रक्रिया लगातार जारी थी। इस संदर्भ में जनजातीय लोगों के अतिरिक्त जमींदार, जागीरदार, मानकी, मुंडा, उरांव एवं संथाल थे, जो एकजुट होकर खड़े हो गए थे। स्थानीय लोगों के साथ साथ जनजातीय समुदाय की समस्या निरंतर बढ़ रही थी। इन समस्याओं की ओर अंग्रेजी हुकूमत का ध्यान जाना स्वाभाविक था। प्रशासन ने भूइहरी भूमि एवं स्थानीय जमींदारों की मझियस भूमि को चिन्हित करने के लिए वर्ष अठारह सौ बासठ में बाबू राखाल दास हलधर की देखरेख में भूइहरी सर्वे आरंभ किया, जो सन अठारह सौ उनहत्तर तक चला। सरकार की ओर से अनुसूचित जनजाति की भूमि को संरक्षित करने का यह पहला प्रभावी कदम था। प्रशासनिक सुधार की प्रक्रिया के अंतर्गत सन अठारह सौ उनासी ईस्वी में Chota Nagpur land and tenant presidentiate act लाया गया। इसके पश्चात बंगाल टेनेंसी एक्ट अठारह सौ पचासी ईस्वी में पास किया गया, जबकि बंगाल टेनेंसी एक्ट के प्रावधानों को लागू किए जाने का विचार सन अठारह सौ निन्यानवे तक स्थगित रहा। पिछले सौ वर्ष के अनुभव से प्रशासन में मौजावार सर्वे करवाने का निर्णय लिया गया, जिसके अंतर्गत खेवट एवं खतियान का निर्माण किया जाना था। छोटा नागपुर में पहला सर्वे वर्ष 1902 में प्रारंभ हुआ तथा सन 1903 ईस्वी तक काफ़ी जानकारी उपलब्ध हो चुकी थी। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम का प्रारूप भी 1903 ईस्वी तक तैयार हो गया था, जिसमें संशोधन एवं परिवर्तन करते हुए 11 नवंबर 1908 ईस्वी को छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 लागू किया गया। इस अधिनियम को भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे की धारा पाँच के अधीन गवर्नर जनरल की मंजूरी से अधिनियमित किया गया। इस अधिनियम का ब्लूप्रिंट जॉन एच हॉफमैन ने तैयार किया था। इसमें कुल 19 अध्याय और दो सौ इकहत्तर धाराएं हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग अध्याय नंबर एक के साथ इसके बारे में डिस्कस करते हैं डीपली। देखिए, तो यहाँ से है कि संक्षिप्त नाम तथा प्रसार। देखिए, इस अधिनियम का संक्षिप्त नाम छोटा नाग नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 है। इसका प्रसार उत्तरी छोटा नागपुर और दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडलों में होगा, जिनमें वे क्षेत्र या उन क्षेत्रों के भाग भी शामिल होंगे जिसमें बिहार उड़ीसा नगर पालिका अधिनियम 1922 के अधीन कोई नगर पालिका या अधिसूचित क्षेत्र समिति गठित हो अथवा जो किसी छावनी के भीतर पड़ते हो। ये धारा एक है इसमें। ठीक है, देखिए आगे इसके बाद कि निरसन, ठीक है। अनुसूची क में निर्दिष्ट अधिनियमों को अधिसूचना को छोटा नागपुर प्रमंडल में निरसित कर दिया जाता है। अनुसूची ख में निर्दिष्ट अधिनियमों और अधिसूचना को छोटा नागपुर प्रमंडल में निरसित कर दिया जाता है और अनुसूची ख में निर्दिष्ट अधिनियमों को धनबाद जिला में तथा सिंहभूम में पटमदा, ईचागढ़ और चांडिल थानाओं में निरसित किया जाता है। ठीक है, ये धारा टू है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है आगे देखिए दो सौ इकहत्तर धारा है उन्नीस अध्याय में। ठीक है, परिभाषा देखिए यहाँ से है पहला कि भूतुबंध बंधक किसी काश्तकार के हित का उसकी काश्तकारी से उधार उस पर के सभी ब्याजों के साथ बंधक की कालावधि के दौरान काश्तकारी से होने वाले लाभों से वंचित समझा जाएगा। जोत दूसरा देखिए रैयत द्वारा धारित एक या अनेक भूखंड। तीसरा कोरहर सॉरी कोरकर, वह भूमि जो स्थानीय रूप से बहवाला खंडवत जनशासन या अरिहत हो, जिसे धान की खेती के लिए चौरस किया गया हो, जो जंगल बंजर या अनजुती थी एवं जो भूस्वामी से भिन्न किसी कृषक द्वारा बनाई गई हो। चौथा है इसके बाद कि भूस्वामी वह व्यक्ति जिसके तुरंत अधीन काश्तकार भूमि धारण करता है और इसके अंतर्गत सरकार भी आती है। पांचवा, जंगल संपत्ति के अंतर्गत खड़ी फसल भी आती है। छठा, मुंडारी खुट खुटकदारी काश्तकारी से अभिप्रेत है, मुंडारी खुटकदारी का हित। सातवां, भूवृत्ति भूधारक का हित, किंतु इसमें मुंडारी और खुटकदारी काश्तकारी नहीं आती है। आठवां, अस्थाई भूवृद्धि का मतलब वह भूधृति जो वंशगत है। नौवां, अस्थावर शर्त का अर्थ लगान से भी भिन्न के अभियोग के से अनुलग्न सेवाएं। दसवां, पूर्णागाढ़ा भूवृत्ति वैसी भूवृत्ति जो परिवार के नर वारिस के नहीं होने पर रैयत के निधन के बाद पुनः भूस्वामी को वापस हो जा हो जाए। ग्यारहवां, ग्राम मुखिया किसी ग्राम या ग्राम समूह का मुखिया चाहे वह मानकी या प्रधान या मांझी या अन्य नाम से ज्ञात हो। बारहवां, अस्थाई बंदोबस्त सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के संदर्भ में किया गया अस्थाई बंदोबस्त, धारा तीन। ठीक है, अध्याय नंबर आगे है दो, धारा चार से लेकर के आठ इसमें दिया गया है। देखिए, काश्तकारों में भूधारक रैयत यथा अधिभोगी रैयत, अंधिभोगी रैयत, रैयत जिन्हें खुटकदारी खुटकट्टी अधिकार प्राप्त है हो। दर रैयत अर्थात ऐसा काश्तकार जो रैयत के अधीन धारण करता हो एवं मुंडारी खुटक खुटकीदारी शामिल हैं, धारा चार में शामिल है। भूधारक वैसे व्यक्ति जो अपनी जमीन या किसी दूसरे की जमीन खेती कार्य के लिए धारण किए हुए हैं एवं लगान चुकता हो, पांचवा धारा में शामिल है। रैयत वैसा व्यक्ति जिसने खेती करने के लिए भूधारण करने का अधिकार प्राप्त किया हो, इसमें मुंडारी खुटक खुटकट्टीदार नहीं आते। खुटकदारी खुटकट्टी अधिकार युक्त रैयत वह रैयत जिसे उस भूमि पर जो ग्राम के मूल प्रवर्तक या उसकी नर परंपरा के वंशजों द्वारा जंगल में कृषि योग बनाई गई है का अभिभोग हक रखता हो। और मुंडारी खुटकट्टीदारी वह मुंडारी जिसने जंगल भूमि के भागों को जोत में लाने के लिए भूमि को धारण करने का अधिकार अर्जित किया हो। चलिए अध्याय नंबर तीन देखिए, भूधारक नौ से लेकर पंद्रह धारा तक है। इसमें किसी भूधारक की जमीन का लगान जो अस्थायी बंदोबस्त के समय से परिवर्तित नहीं हुआ हो तो उसमें कोई वृद्धि नहीं होगी। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर के अधीन किसी रजिस्टर में व्यक्त किसी भूइहर की जमीन के लगान में वृद्धि नहीं होगी। किसी भूवृत्ति या उसके भाग का अंतरण उत्तराधिकार, विरासत, विक्रय, दान या विनिमय द्वारा किया जाए तो अंतरिति को उस भूस्वामी के कार्यकाल में रजिस्ट्रीकृत कराया जाएगा एवं इसके बाद के उपबंधों को भूवृत्ति के अंतर अंतरण की रजिस्ट्री की प्रक्रिया का वर्णन किया जाएगा। यदि कोई भूस्वामी धारा ग्यारह से जमीन की रजिस्ट्री करने से इनकार करता हो तो अंतरिति उपायुक्त के पास आवेदन कर सकेगा एवं उचित जांच करने के बाद उपायुक्त अंतरण रजिस्ट्री होने का आदेश दे सकता है। धारा बारह में शामिल है। आगे है कि किसी भूवृत्ति के विभाजन या वितरण की सूचना रजिस्ट्रीकृत डाक से भूस्वामी को भेज देने के बाद भूस्वामी उस भूधृति का विभाजन एवं अलग अलग भाग का लगान निर्धारित कर सकेगा। यदि भूस्वामी विभाजन या लगान के वितरण पर आपत्ति करता है तो इसके लिए उपायुक्त के पास आवेदन दिया जा सकता है। धारा तेरह में शामिल है।
कोई पुनः कर ग्रहण योग्य जमीन जिनको जमीन दी गई हो से पुनः ग्रहण की स्थिति आने पर पुनः ग्रहित हो जाएगी, लेकिन पट्टे पर दी जाने वाली भूमि जहाँ निर्वास गृह, निर्माणशाला या अन्य अस्थायी भवन निर्मित किया गया हो या अस्थायी उद्यान या बागान, नहर, पूजा स्थल या शमशान कब्रिस्तान स्थापित किया गया हो तो जहाँ किसी विधि सम्मत प्राधिकारी द्वारा प्राधिकृत खदान बनाया गया हो, कोई भी मुंडारी खुटकदारी काश्तकारी की कोई भूहरी भूधृति हो तो पुनः ग्रहण पाने वाले का पुनः ग्रहण करने का अधिकार नहीं होगा। ये धारा चौदह है। धारा ग्यारह से किसी जमीन की रजिस्ट्री होने पर भी भूस्वामी उस पुनः ग्रहण जमीन को वापस ले सकेगा, धारा पंद्रह में शामिल है। आगे है अध्याय चार, इसमें देखिए रैयत के बारे में है, धारा सोलह से लेकर छत्तीस तक है। इस अधिनियम के प्रारंभ होने के तुरंत पहले किसी स्थानीय प्रथा के द्वारा किसी भूमि में किसी रैयत का अभिभोगाधिकार हो, उस भूमि पर बारह वर्ष न तो खेती की हो न ही उसे आधारित किया हो, तब भी उस पर उसका अधिकाधिकार रहेगा। ठीक है, मतलब उसका वो क्या कर सकता है, उस पर अधिकार रहेगा उसका। कोई ऐसा क्षेत्र जो बिहार उड़ीसा नगर पालिका अधिनियम और 1922 के उपबंधों के अधीन एक नगर पालिका के रूप में गठित हो अथवा जो किसी छावनी में हो, में गठन से पूर्व अर्जित अधिकार पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। और बंदोबस्त रैयत वैसा व्यक्ति जिसने इस अधिनियम के पूर्व या पश्चात किसी गांव से स्थिर भूमि को पूर्णतः या असंत पट्टे या अन्यथा रैयत के रूप में लगातार बारह वर्षों की कालावधि तक निर्धारित किया हो, उस कालावधि के अवसान पर उस ग्राम पर बंदोबस्त तैयार रैयत समझा जाएगा। ठीक है, आगे इसके बाद कि कोई व्यक्ति किसी गांव का बंदोबस्त रैयत उस गांव में रैयत के रूप में भूमि धारित करते आ, रहने तक तथा उसके तीन वर्षों बाद तक समझा जाएगा। यदि कोई रैयत धारा इकहत्तर के अधीन या बाद के जरिए भूमि का कब्जा वापस ले ले एवं तीन वर्षों तक बेकब्जा किए रहे, बंदोबस्त रैयत समझा जाएगा। आगे इसके बाद कि भूइहरों तथा मुंडारी खुटकदारी का बंदोबस्त रैयत होना। देखिए पहला है इसमें कि आ, किसी गांव में आ, मंझी हस या बेठ खेता के रूप में ज्ञात भूमि से भिन्न कोई भूमि छोटानागपुर भूभृति अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर के अधीन तैयार और पुष्ट रजिस्टर में प्रविष्ट हो, वहाँ किसी भूइहरी परिवार के ऐसे किसी सदस्यों जो उस गांव में भूधारण करते हो और बारह वर्षों तक लगातार भूमि धारित करते आए हो। ख है, किसी गांव की ऐसी भूमि जो मुंडारी, खुटकदारी, काश्तकारी का भाग न हो एवं इस अधिनियम या इस अधिनियम के प्रारंभ के पूर्व किसी विधि के अधीन मुंडारी, खुटकदारी, काश्तकारी की प्रविष्ट कर दी गई हो एवं लगातार बारह वर्षों तक भूमि धारिता करते रहे हो, बंदोबस्त रैयत समझा जाएगा। देखिए आगे इसके बाद कि बंदोबस्त रैयत का अधिभोगाधिकार, वैसे व्यक्ति जो धारा सत्रह या धारा अठारह के अंतर्गत किसी गांव का बंदोबस्त रैयत हो, उस गांव में उसके द्वारा रैयत के रूप में धारित सभी भूमि में अभिभोगाधिकार होगा। जब किसी अभिभोग जोत का अव्यवहित भूस्वामी भूधारक हो एवं जोत में भूस्वामी तथा रैयत का संपूर्ण हित अंतरण उत्तराधिकार द्वारा संयोजित हो तो ऐसे व्यक्ति अस्थायी भूधारक के रूप में भूमि धारित करेगा। भूमि के उपयोग के संबंध में अभिभोगी रैयत के अधिकार, कोई रैयत अपनी अधिकारिता भूमि को अस्थायी रीति से काश्तकारी के लिए उपयोग में ला ला सकता है। कृषि के लिए ईंट और खपड़ों का निर्माण, पानी पीने, घरेलू कृषि या मत्स्य पालन के लिए बांध या आरओ के निर्माण के लिए कुटीर उद्योग के अर्थ में भवन बनाने के संदर्भ में कर सकता है। आगे है आ, बेदखली। अगर कोई अभिभोगी रैयत अपनी जोत में उस समय की सामाजिक रीति से खेती करते आया हो तो उसे किसी विनिर्दिष्ट आधारों के सिवा बेदखल नहीं किया जाएगा। आगे है कि अधिभोग जोतों के का, कतिपय अंतरणों का रजिस्ट्रीकरण। यदि कोई अधिभोग जोत विक्रय, दान, वसीयत या विनिमय द्वारा अंतरित कर दिया हो तो अंतरित उसको भूस्वामी के कार्यकाल में रजिस्ट्री करवाएगा। धारा 24 से 36 तक लगान का निर्धारण, जोत के बंटवारे के बाद जमीन के लगान पर निर्धारण, लगान वृद्धि या कमी का कारण और वृद्धि या कमी करने का उपायुक्त का अधिकार आदि के बारे में बताया गया है। ठीक है, अध्याय पाँच देखिए, खुटकटी अधिकार प्राप्त रैयत, धारा सैंतीस। अधिनियम के अधिभोगी रैयत संबंधी उपबंध उन रैयतों पर भी लागू होंगे जिन्हें खुटकटी अधिकार प्राप्त हो, लेकिन पहला है इसमें कि काश्तकारी के प्रारंभ के समय आ, किसी लिखित नियम से खुटकट्टी अधिकार प्राप्त रैयत द्वारा उस भूमि के लिए जिसके बारे में ऐसा उसे ऐसा अधिकार हो देय लगान नहीं बढ़ाया जाएगा एवं ऐसी भूमि की काश्तकारी इस अधिनियम के बारे में 20 वर्षों से भी अधिक पूर्व सृजित की गई हो। और दूसरा, खुटकट्टी अधिकार प्राप्त रैयत द्वारा किसी ऐसी भूमि के लिए देय लगान की वृद्धि हेतु कोई आदेश दिया जाए तो ऐसे आदेश द्वारा लगान वृद्धि उस गांव में समरूप भूमि के लिए अभिभोगी रैयत पर लगान लगाने के आधे से ज़्यादा नहीं होगी। अध्याय नंबर छठा, अंधी भोगी रैयत के बारे में देखिए धारा अड़तीस से बयालीस तक। अंधी भोगी रैयत और उसके भूस्वामी के बीच करार के आधार पर लगान की दर तय की जाएगी। ठीक है, धारा अड़तीस में बताया गया है। अंधी भोगी रैयत को अपनी जोत के लिए उसी प्रकार लगान देना होगा जैसा अधिभोगी रैयत देते हैं। ठीक है, अंधी भोगी रैयत का लगान किसी रजिस्ट्रीकृत करार या धारा बयालीस के अधीन करार के अलावा नहीं बढ़ाया जाएगा। ठीक है, आगे है कि अंधी भोगी रैयत को आ, बेदखल किए जाने का आधार धारा इकतालीस में है दिया गया है कि तीसरे कृषि वर्ष के प्रारंभ के बाद नब्बे दिनों के अंदर पिछले दो वर्षों का लगान चुकाने में असफल रहने पर जोत में समाविष्ट भूमि का उपयोग किसी अनुपयोग तरीके से नहीं किया हो जिससे भूमि के तात्विक रूप में कमी आती हो। तीसरा, अपने और अपने भूस्वामी के बीच की संविदा के निबंधनों की किसी शर्त को न मानने पर। ठीक है, आगे इसके बाद कि अगर किसी रजिस्ट्रीकृत पट्टे से वह अधिभोग में प्रविष्ट हुआ हो। पांचवा, उचित लगान का भुगतान करने से सहमत न होना। उचित और सम्यक लगान के भुगतान की सहमति देने से इनकार करने पर भूस्वामी करार निबंधित करने के लिए उपायुक्त के कार्यालय में आवेदन करेंगे। विभिन्न पक्षों को सुनने के बाद उपायुक्त रैयत की बेदखली होने का या न होने का निर्णय देंगे। ठीक है, आगे है अध्याय सात में देखिए अध्याय चार से लेके छः से छूट प्राप्ति भूमि के बारे में था। ठीक है, जिसमें धारा तैंतालीस अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे कि अध्याय सात में कि सरकार के द्वारा स्थानीय प्राधिकार या रेलवे कंपनी के लिए अर्जित भूमि।
किसी छावनी के भीतर सरकार की भूमि, ऐसी भूमि जिसका उपयोग सड़क, नहर, तटबंध, बांध के रूप में हो, या भूस्वामी की विशेषाधिकार युक्त भूमि जब किसी अधिकारी द्वारा एक वर्ष से अधिक वर्ष के लिए रजिस्ट्रीकृत पट्टे पर या एक वर्ष या उससे कम अवधि के लिए लिखित या मौखिक पट्टे पर दी गई हो, उपयुक्त मामले में भूमि लगान मुक्त रहेगा। आगे अध्याय आठ में है कि जोतों या भूधृतियों के पट्टे और अंतरण, धारा चौवालीस से लेकर इक्यावन। प्रत्येक रैयत अपने भूस्वामी से एक पट्टा प्राप्त करने का हकदार होगा, जिसमें उसकी जोत की सीमा, वार्षिक लगान की रकम, लगान की किस्तें, अगर लगान वस्तु रूप में देय हो तो उपज का अनुपात और पट्टे की विशेष शर्तें लिखी रहेगी। और धारा चौवालीस में है यह, भूस्वामी प्रत्येक दिए हुए पट्टे की शर्तों के अनुरूप एक प्रति लेख पाने का हकदार होगा। धारा पैंतालीस है यह। धारा छियालीस, रैयतों द्वारा अपने अधिकारों के अंतर अंतरण पर प्रतिबंध। पहला, रैयत द्वारा अपनी जोत या उसके किसी भाग पर अधिकार का बंधक या पट्टे द्वारा पाँच वर्ष से ज़्यादा कालावधि के लिए विक्रय, दान या किसी अन्य संविदा द्वारा अंतरण किसी हद तक विधि मान्य नहीं रहेगा। ठीक है, परंतु कोई रैयत अपनी जोत या उससे आ, उसके किसी भाग को सात वर्षों से कम किसी भी कालावधि के लिए भुगत बंद बंधक कर सकेगा। परंतु यह और कि पहला, ऐसा अधिभोगी रैयत जो किसी अनुसूचित जनजाति का सदस्य हो, उपायुक्त की पूर्व मंजूरी से अपनी जोत या किसी भाग के अपने अधिकार को विक्रय, विनिमय, दान या विल द्वारा किसी दूसरे अनुसूचित जनजाति के व्यक्ति के अंतरित कर सकेगा, जो उसी पुलिस थाने के क्षेत्र के स्थानीय सीमाओं के भीतर का निवासी हो जिसके भीतर जोत स्थित हो। ख वाला है कि ऐसा अधिभोगी रैयत जो अनुसूचित जाति या पिछड़े वर्ग का सदस्य हो, उपायुक्त की पूर्व मंजूरी से अपनी जोत या अपनी जोत के किसी भाग के अपने अधिकार को विक्रय, विनिमय, दान, बिल या पट्टे द्वारा किसी ऐसी अन्य व्यक्ति को अंतरित कर सकेगा जो अनुसूचित जाति या पिछड़े वर्गों का सदस्य हो, जो उसी जिले की स्थानीय सीमाओं के भीतर का निवासी हो जिसके भीतर जोत स्थित हो। कोई अधिभोगी रैयत अपने जोत या उसके किसी भाग में अपने अधिकार का अंतरण 1935 के बिहार उड़ीसा अधिनियम के अधीन रजिस्ट्रीकृत समझा गया किसी समिति या बैंक जो राज्य सरकार या केंद्र सरकार के स्वामित्व में है या जिसमें अंश पूंजी का इक्यावन प्रतिशत से ज़्यादा राज्य सरकार या केंद्र सरकार अथवा दोनों धारण करती है और जिसे कृषकों के लिए कृषि उधार देने की दृष्टि से स्थापित किया गया है, से कर सकेगी। घ कोई अधिभोगी रैयत जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या पिछड़े वर्ग का सदस्य नहीं है, अपनी जोत या उसके किसी भाग में अपने अधिकार का अंतरण, विक्रय, विनिमय, दान, वसीयत, बंधक द्वारा अथवा अन्यथा किसी भी प्रकार के अन्य व्यक्ति को कर सकेगा। किसी रैयत द्वारा अपनी जोत या उसके किसी भाग में अपने अधिकार का उपधारा एक से अंतरण भूमि पर आबद्ध कर होगा। उपधारा एक के उल्लंघन में कोई अंतरण रजिस्ट्रीकृत नहीं किया जाएगा। अगर किसी प्रकार की किसी भी नियम का उल्लंघन हो तो उपायुक्त उन सभी वादों में अवश्य पक्षकार होगा जिसमें वाद का एक पक्षकार अनुसूचित जनजाति का सदस्य है और दूसरा पक्षकार अनुसूचित जनजाति का पक्षकार नहीं है। रैयत के उपधारा एक के खंड क के अधीन अपनी जोत या उस उसके किसी भाग के अपने अधिकार को जिस कालावधि के लिए अंतरित किया हो उस कालावधि की समाप्ति के बाद तीन वर्षों के भीतर किसी भी समय उपायुक्त रैयत के आवेदन करने पर रैयत को ऐसी जोत या उसके भाग को नियम से उसके कब्जे में देगा। उपायुक्त स्वप्रेरणा से आ, किसी अनुसूचित जनजाति अभिभोगी रैयत द्वारा अंतरण का निरसन इस आधार पर कराने के लिए अंतरण उपधारा एक के क के उल्लेखन उल्लंघन में किया गया था। ठीक है, आवेदन किए जाने पर से जांच करेगा, परंतु ऐसा कोई आवेदन उपायुक्त द्वारा आ, तब तक ग्रहण नहीं किया जाएगा जब तक कि अधिभोगी अधि अभिदारी ने अपने जोत या उसके किसी भाग के अंतरण की तारीख से बारह वर्षों की कालावधि के भीतर उसे फाइल न कर दिया हो। लेकिन ख एवं ग के अधीन कोई आदेश पारित करने के पूर्व उपायुक्त संबंध पक्षकारों को पर्याप्त अवसर देगा। आगे है, उपायुक्त अवसर पर यह पाते हैं कि अंतरण में उपधारा एक के क का उल्लंघन नहीं हुआ हो तो आवेदन को रद्द कर देगा और अंतरक द्वारा अंतरित कोई भुगतान किए जाने वाले ऐसे खर्च अधीन निर्मित कर सकेगा जो उस मामले के अनुसार होगा। इस उपधारा के खंड क के निर्दिष्ट जांच करने के बाद अगर उपायुक्त इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि उपधारा एक के क का उल्लंघन किया गया हो तो वह अंतरण को खत्म कर देगा और अंतरिती को ऐसी जोत या उसके किसी भाग से बेदखल कर देगा और अंतरक को उसका कब्जा दिला देगा।
आगे है इसके बाद कि परंतु यदि अंतरीति ने ऐसी जोत या ऐसे किसी भी भाग पर किसी भवन या संरचना का निर्माण कर लिया है तो उपायुक्त उस दिशा में जिसमें अंतरक उसके मूल्य का भुगतान करने का इच्छुक न हो, अंतरीति को आदेश की तारीख दो वर्षों के अंधी समय के अंदर हटाने के लिए आदेश देगा। ठीक है, आगे है परंतु यदि उपायुक्त को समाधान हो जाए कि अंतरीति ने छोटा नागपुर अधिकृत अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के आरंभ के पहले ऐसी जोत या उसके भाग पर किसी भवन का निर्माण कर लिया है तो वह इस अधिनियम के किसी अन्य उपबंधों के होते हुए भी उपधारा एक के क के उल्लंघन में किए गए ऐसे अंतरण को विधि मान्य कर सकेगा, जबकि अंतरिति या तो समतुल्य मूल्य की या कोई समीप की वैकल्पिक जोत या जोत का भाग अंतरक को उपबंध कर दे या ऐसा प्रतिकर का भुगतान न कर दे जो अंतरक के पुनर्वास के लिए उपायुक्त द्वारा निर्धारित किया जाएगा। आगे है पांचवा में कि इस धारा की किसी बात से किसी रैयत से उसकी जोत या उसके किसी भाग में उसके अधिकार के ऐसे अंतरण की विधि मान्यता पर प्रभाव नहीं पड़ेगा जो मानभूम क्षेत्र को छोड़कर छोटा नागपुर खंड के एक जनवरी से 1903 ईस्वी के पूर्व और मानभूम क्षेत्र में एक जनवरी उन्नीस सौ नौ ईस्वी के पूर्व सद्भावपूर्वक किया गया हो। धारा सैंतालीस, न्यायालय आदेश के अधीन रैयती अधिकार के विक्रय पर प्रतिबंध। किसी न्यायालय द्वारा किसी रैयत की जोत या उसके किसी भाग में अधिकार के विक्रय के लिए कोई आदेश पारित नहीं किया जाएगा, लेकिन लगान की वसूली न होने पर किसी उधार की वसूली के लिए किसी राष्ट्रीयकृत बैंक की ऋण की वसूली के लिए बिहार उड़ीसा लोक मांग वसूल अधिनियम द्वारा बेचा जा सकता है। परंतु यदि किसी होल्डिंग या उसका भाग किसी अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के सदस्य का हो तो उसे किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं बेचा जाएगा जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है। इस धारा की आ, कोई बात एक जनवरी 1903 के पूर्व जोत के विक्रय के लिए रजिस्ट्रीकृत संविदा के निष्पादन के लिए पर प्रभाव डालेगी। ठीक है, अब धारा 48 में दिया हुआ है कि भूहरी भूवृद्धि के अंतर्गत प्रतिबंध के बारे में। ठीक है, तो देखिए इसको जो प्रतिबंध है यहाँ पास दिया गया है, चलिए एक एक करके हम लोग जान लेते हैं एक से। देखिए कोई भूइहरी कुटुंब का कोई ऐसा सदस्य किसी भूइहरी भूधृति को आ, को जो उसके द्वारा धारित हो अथवा उसके किसी भी मांग भाग को उसी रीति से और उसी परिणाम तक अंतरित कर सकेगा जैसे कोई आदिवासी रैयत अपनी जोत में अपने अधिकार को अंतरित कर सकता है। दूसरा, राज्य सरकार भूइहरी कुटुंब के किसी व्यक्ति को उसकी भूधृति का विक्रय दान अधिनियम विल द्वारा अर्जित करने की अनुज्ञा देने वाले नियम बना सकेगी। तीसरा, ऊपर वर्णित दो उपधारा के अलावा भूइहरी हाँ भूधृति का अंतरण किसी भी सीमा तक विधि मान्य न होगा। चौथा, आगे है कि यदि किसी भूइहरी कुटुंब के सदस्य को किसी ऐसी भूइहरी भूधृति का अंतरण नियम विरुद्ध किया गया हो तो उपायुक्त स्वप्रेरणा से ऐसे सदस्य के आवेदन पर अंतरित को बेदखल कर सकेगा। और भूइहरी कुटुंब का कोई सदस्य अगर किसी ऐसे ग्राम में भूमि का धारण करता हो जहां छोटानागपुर भूधृति अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर में यथा परिभाषित भूइहरी भूधृति स्थित हो, ऐसी भूमि को उसी रीति से और उसी सीमा तक अंतरित कर सकेगा जैसे कोई अधिभोगी रैयत धारा छियालीस के उपधारा तीन के अधीन अपने जोत में अपने अधिकार का अंतरण करता है। छठा है, यदि किसी भूइहरी कुटुंब का कोई सदस्य अपनी भूइहरी भूधृति या उसके किसी भाग की पट्टे का अंतरित करे तो पट्टेदार उसमें अधिभोगाधिकार अर्जित नहीं कर सकेगा। ठीक है। धारा अड़तालीस, किसी न्यायालय द्वारा भूइहारी भूधृति के अधीन के विक्रय के संबंध में कोई आदेश पारित नहीं होगा। धारा छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस में रहते हुए कोई अधिभोगी रैयत या भूइहरी कुटुंब का कोई सदस्य जो धारा अड़तालीस में निर्दिष्ट हो निम्न प्रयोजनों में अपनी जमीन का अंतरण कर सकेगा। देखिए, जिसमें कि पहला है किसी प्रौद्योगिक उद्देश्यों या जिसे राज्य सरकार सहायक प्रयोजनों के रूप में या उस स्थल तक अपेक्षित भूमि के पहुंच मार्ग के प्रयोजन के लिए। दूसरा, किसी खनन कार्य के उद्देश्य से या जिसे राज्य सरकार सहायक प्रयोजन के रूप में या उस स्थल तक अपेक्षित भूमि के पहुंच मार्ग के प्रयोजन के लिए। ठीक है। और आगे है कि ऐसा कोई अंतरण रजिस्ट्रीकृत दस्तावेज द्वारा ही किया जाएगा। राज्य सरकार उस तारीख से जिस तारीख को किसी ऐसी अधिभोगी रैयत कि जो अनुसूचित जनजाति का सदस्य हो, जोत के अंतरण के बारे में उपायुक्त द्वारा लिखित सहमति दी जाए। बारह वर्षों की कालावधि के भीतर किसी समय तक स्वप्रेषण से या उसके हेतु जमा किए गए आवेदन पर ऐसी लिखित सहमति को उस दशा में अपास्त कर सकेगी। धारा पचास, भूस्वामी द्वारा भूदृति या जोत का अर्जन के बारे में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इसके बाद है अध्याय नौ में देखिए लगान के बारे में साधारण उपबंध। देखिए धारा बावन से लेकर के तिरसठ इसमें शामिल है। किसी रजिस्ट्रीकृत करार में भू भूगते नकद लगान किसी वर्ष की प्रत्येक तिमाही में चार समान किस्तों में देय होगा, ठीक है। लगान का भुगतान माल कचहरी ऐसे अन्य स्थानों जहां भूमि के लगान का भूमि भुगतान हो, डाक मुद्रा देश के द्वारा किया जा सकेगा। लगान या उस पर देय ब्याज या दोनों के भुगतान करने पर एक रसीद भूस्वामी के द्वारा दी जाएगी। रसीद नहीं देने पर उपायुक्त के यहाँ शिकायत की जाएगी। किसी वर्ष में लगान का भुगतान नहीं होने पर प्रति वर्ष अधिक से अधिक छः दशमलव दो पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज लगेगा, लेकिन अगले किसी वर्ष में संपूर्ण लगान का भुगतान कर देने की स्थिति में ब्याज तीन प्रतिशत से ज़्यादा नहीं लगेगा। लगान नहीं दिए जाने की स्थिति में भूधारक का पट्टी रद्द कर दिया जाएगा, निर्णय लिया जा सकता है। काश्तकारी लगान का काश्तकारी पर प्रथम भार होगा, परंतु यदि काश्तकारी का विक्रय लगान के बकाये का भुगतान कर दिया जाए तो खरीदार का उस काश्तकारी विक्रय विक्रय की तारीख के पूर्व लगान से मुक्त कर देगा। वस्तु रूप से दे लगाने का रूपांतरण लगान वस्तु रूप से चुकाने पर भूस्वामी द्वारा लगान को धन लगान के रूप में रूपांतरण करने के लिए आवेदन करने का उपयुक्त था, ठीक है, या उपायुक्त या किसी राज्य राजस्व अधिकारी उचित जांच के बाद रूपांतरित धन लगान का नियम निर्गत करा सकेंगे। धारा इकसठ के अधीन किसी जोत का लगान रूपांतरित होने पर वहां लगान अगले पंद्रह वर्ष तक नहीं बढ़ाया जाएगा या नहीं घटाया जाएगा, सिवाय भूस्वामी द्वारा की गई वृद्धि अथवा भूधृति के क्षेत्र में परिवर्तन के आधार पर उपायुक्त के आदेश से अथवा राजस्व अधिकारी द्वारा पारित आदेश से उपायुक्त लगान के दौरान बाद लगान देने के बाद आ, भी भूस्वामी के द्वारा किसी काश्तकार को अतिरिक्त किसी भुगतान की शर्त रखने पर या भुगतान करवाने पर भूस्वामी को छः महीने का कारावास या पाँच सौ रुपये तक का दंड देने का प्रावधान किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर अध्याय नौ के क के बारे में दिया हुआ है, चलिए जान लेते हैं इसके बारे में।
देखिए, बंजर भूमि का बंदोबस्त धारा तिरसठ से लेकर के धारा तिरसठ के ख तक है, क से लेकर के। राज्य सरकार द्वारा बंजर भूमि का बंदोबस्त विहित रूप से पट्टे द्वारा किया जाएगा। पट्टा दो प्रतियों में तैयार होगा, ठीक है, जिसकी एक प्रति रैयत को एवं एक प्रति उपायुक्त को भेजी जाएगी। ऊपर की रीति से बंदोबस्त किसी ऐसी भूमि जिस पर बंदोबस्त की तारीख से पाँच वर्षों तक खेती न की गई हो एवं अन्य संक्रमण किया गया हो तो जिले का उपयुक्त बंदोबस्त को अपास्त करने तथा उसे पुनः बंदोबस्त करने के लिए स्वतंत्र होगा। ठीक है, अध्याय दस, ठीक है, देखिए अध्याय दस के बारे में, भूस्वामी तथा काश्तकारी के लिए प्रकीर्णन उपबंध के बारे में चौंसठ से लेकर के पचहत्तर धारा तक है इसमें। देखिए, कोरकर किसी गांव के कृषक या भू भूमिहीन श्रमिक को उपायुक्त की आज्ञा से भूमि को कोरकर की प्रतिवर्तित करने का अधिकार होगा। धारा चौंसठ, किसी कृषक को कृषि अन्य व्यक्ति के कब्जाधीन किसी बगीचे या किसी भूमि या बा, बारह भूमि, ठीक है, आ, को कोर कर में बदलने का अधिकार नहीं किया जाएगा। धारा छियासठ है, ऐसे प्रत्येक रैयत को जो ऐसी भूमि जोतता या धारित करता हो जिसे उसने कोरकर या परिवर्तन कर दिया हो, इस बात के होते हुए भी कि उसे <coughs> बारह वर्षों तक उस भूमि पर खेती न किया गया हो, उस भूमि पर अधिभोगाधिकार होगा। कोरकर में संपरिवर्तित भूमि पर लगान रोक कोरकर में बदलने जाने के बाद पहले कृषि वर्ष की फसल की कटाई के चार वर्ष बाद तक लगान दे नहीं होगा। इस अवधि के बाद कोरकर के लिए लगान की दर तृतीय वर्ग की धनहर भूमि के लिए प्रचलित दर के आधे दर से नहीं किया जाएगा। आगे है बेदखली के बारे में। आगे है बेदखली के बारे में, ठीक है। देखिए, बेदखली जो होता है, किसी भी काश्तकार को किसी डिग्री या उपायुक्त के आदेश के सिवा उसकी काश्तकारी से बेदखल नहीं किया जाएगा। ठीक है, धारा अड़सठ बताया गया है। किसी अधिभोगी रैयत या अंधिभोगी रैयत द्वारा अपनी जोत में उपयुक्त तरीके से भूमि का उपयोग नहीं किया गया हो या उसने अधिनियम के संगत कोई नियम नहीं माना हो को बेदखल किया जा सकता है। बेदखली के प्रत्येक आदेश में युक्तियुक्त भूततेय, ठीक है, भुगतेय प्रतिकर की रकम एवं चुकाने की समयावधि निर्धारित रहेगी। यदि प्रतिवादी समय के अंदर प्रतिकार का भुगतान कर दे तो उसकी बेदखली रद्द की जा सकती है। धारा उनहत्तर में है। बेदखली का आदेश कृषि वर्ष के अंत से और न्यायालय के अगले आदेशित तारीख तक प्रभावी होगा। धारा सत्तर में है ये।
कोई काश्तकार बेदखल होने की स्थिति में बेदखली की तारीख से अगले एक वर्ष तक उपायुक्त के सम्मुख आवेदन दे सकता है। यह धारा इकहत्तर में है। धारा इकहत्तर के क में क्या है देखिए बताते हैं। सबसे पहले देखिए, यदि किसी समय उपायुक्त को पता चले कि कोई रैयत, ठीक है, जो कि अनुसूचित जनजाति का या मुंडारी, खुटकट्टीदारी या भूमिहारी है, भूमि का अतरण धारा छियालीस या इस अधिनियम के किसी अन्य उपबंध का उल्लंघन करके किया गया है तो वह अंतरीति को सफाई देने का उपयुक्त अवसर प्रदान करने के बाद अंतरीति के आ, को प्रतिकार के भुगतान किए पर या ऐसे प्रत्यावर्तन के लिए सहमत न होने की दशा में उस भूमि को अनुसूचित जनजाति के किसी दूसरे रैयत के साथ प्रत्यक्त जोत के निपटाव के स्थानीय नियम के अनुसार पूर्व बंदोबस्त कर सकेगा। परंतु यदि अंतरीति ने अंतरण की तारीख से तीस वर्ष के भीतर ऐसी जोत या उसके किसी भाग पर किसी भवन का निर्माण कर लिया हो तो उपयुक्त अंतर द्वारा उसका मूल्य चुकाने को रजामंद न होने पर अंतरीति के आदेश देगा कि वह आदेश की तारीख से अधिकतम दो वर्षों के भीतर भवन को हटा ले। ऐसा नहीं करने पर उपायुक्त उस भवन को हटवा सकेगा, ठीक है। परंतु जहां उपायुक्त का समाधान हो जाए कि अंतरीति ने बिहार अनुसूचित क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के लागू होने से पहले ही ऐसी जोत पर भवन का निर्माण कर लिया हो तो वह ऐसे अंतरण को विधि मान्य दे सकेगा, बशर्ते अंतरीति अंतरक को ऐसी जोत के आसपास समतुल समूल्य वाली कोई दूसरी जोत उपलब्ध करा दे या अंतरक के पुनर्वास के लिए उपायुक्त द्वारा निर्धारित प्रतिकर चुका दे। परंतु यह और भी कि जांच के बाद उपायुक्त को समाधान हो जाए कि अंतरीति द्वारा प्रतिकूल कब्जा भूमि अंतरक को पूर्ण बंदोबस्त कर लिया जाए, ऐसी स्थिति में अंतरक को उपायुक्त के पास उतनी धनराशि जमा करनी होगी जिससे वह भूमि अंतरित की गई थी, अथवा उपायुक्त उस भूमि के बाजार मूल्य को ध्यान में रखते हुए तथा भूमि में किए गए किसी सुधार की रकम को ध्यान में रखते हुए उचित रकम का निर्धारण कर सकेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद इसके बाद है कि धारा इकहत्तर के ख में देखिए, कपटपूर्ण तरीके से धारा छियालीस का उल्लंघन करते हुए कोई भूमि अंतरित करने की स्थिति में तीन वर्ष तक की सजा या एक हजार रुपये तक की सजा या दोनों देय होगा और उसके दौरान हरेक दिन के लिए पचास रुपया अनधिकृत अतिरिक्त अतिरिक्त जुर्माने से दंडित होगा।
परित्याग के बारे में देखिए, कोई रैयत अगर किसी पट्टे से आबद्ध न हो तो कृषि वर्ष के अंत में उपायुक्त की लिखित मंजूरी से अपनी जोत को अभ्यर्पित कर सकेगा। धारा बहत्तर में है। यदि कोई रैयत भूस्वामी को सूचना दिए बिना अपनी भूमि का परित्याग स्वेच्छा से कर दे और स्वयं किसी अन्य व्यक्ति द्वारा भूमि पर खेती करना बंद कर दे तो भू भूस्वामी, ठीक है, भूस्वामी किसी दूसरे रैयत को उस भूमि का पट्टा दे सकेगा, लेकिन भूस्वामी को इसके लिए उपायुक्त को सूचना देनी होगी। धारा तिहत्तर में है। आगे है अधिभोग का जारी रहना। देखिए, कोई भूधारक, ग्राम मुखिया या रैयत किसी जोत के अधिभोग में रहा हो और कोई पट्टा निष्पादित किया जाए ताकि अधिभोग जारी रहे तो भूधारक उस पट्टे के द्वारा अधिभोग में शामिल समझा जाएगा। धारा चौहत्तर में है। काश्तकारी रिक्त होने पर ग्राम मुखिया का आवरण, कोई काश्तकारी जो रूढ़ी के अनुसार ग्राम मुखिया द्वारा धारित हो किसी कारण से रिक्त हो जाए तब उक्त काश्तकारी के भीतर भूमि धारण करने वाले कोई तीन या अधिक काश्तकार या भूस्वामी उपयुक्त के पास उन व्यक्ति के अवधारण के लिए आवेदन कर सकेगा जिसे रूढ़ी के अनुसार काश्तकारी धारण करने का हकदार ग्राम मुखिया होना चाहिए। ये धारा चौहत्तर के क में है। माप के बारे में देखिए, किसी संपदा, भूधृति या मुंडारी खुटकट्टीदार या काश्तकारी के प्रत्येक भूस्वामी को इनकी माप करने का अधिकार होगा। यदि किसी भूस्वामी को किसी भूमि की माप करने का अधिकार हो और भूमि की अधिभोगी द्वारा विरोध किया जाए तो भूस्वामी उपायुक्त के पास एक आवेदन पेश करेगा। उपयुक्त पक्षों के सुनने के बाद उपायुक्त सही निर्देश देगा। ये धारा पचहत्तर में है। देखिए अध्याय इलेवन में है रूढ़ी और संहिता, धारा इसमें जो है वो छिहत्तर से लेकर के उनासी तक के बारे में है। देखिए इस अधिनियम की कोई बात ऐसी किसी रूढ़ी प्रथा को प्रभावित नहीं करेगी जो उसके उपबंधों से असंगत न हो। धारा छिहत्तर, बिना राज्य सरकार की अधिसूचना के इन अधिनियमों की कोई बात किसी घटवाली या दूसरी सेवा भूवृत्ति अथवा जोत की किसी प्रसंगति पर प्रभाव न डालेगी। धारा सतहत्तर में जब कोई रैयत अपनी वासभूमि को किसी दूसरे रैयत से धारित करे तो इसे इसमें वासभूमि की स्थानीय प्रथा और रैयत द्वारा धारित भूमि पर इस अधिनियम के लागू होने योग्य उपबंधों द्वारा विनियमन होगा। धारा अठहत्तर में है, इस अधिनियम के प्रारंभ होने के पूर्व या पश्चात किसी भूस्वामी और काश्तकार के बीच किसी संविदा की कोई बात भूमि की अधिभोगाधिकार को शाश्वत काल के लिए वर्जित नहीं करेगी अथवा संविदा की तारीख को किसी अधिभोगाधिकार को नहीं हटाएगी अथवा किसी भूस्वामी को इस अधिनियम के उपबंध से किसी काश्तकार को बेदखल करने का हकदार नहीं बनाएगा। धारा उनासी। देखिए अध्याय बारह में है आगे कि अधिकार अभिलेख और लगानों का निर्धारण के बारे में धारा अस्सी से लेकर के हंड्रेड तक है। इसमें राज्य सरकार किसी राजस्व अधिकारी द्वारा सर्वेक्षण करने का आदेश दे सकेगी। धारा अस्सी में है ये बताया गया है। इस आदेश में काश्तकार का नाम, काश्तकार का वर्ग, धारित भूमि की स्थिति और उसकी सीमा, काश्तकार के भूस्वामी का नाम, संपदा के प्रत्येक स्वत्वधारी का नाम, भुगते लगान, लगान निर्धारण की प्रक्रिया आदि वर्णन रहेगा। धारा 81 में है यह। राज्य सरकार भूस्वामी, काश्तकारों और स्वधारियों स्वत्वधारियों के बीच जल के उपयोग और बहाव के विषय में मौजूदा या संभावित विवादों का हल निकालने के लिए राजस्व अधिकारी को निर्देश दे सकेगी। धारा 82 में है। अधिकार अभिलेख का प्रारूप राजस्व अधिकारी विहित रीति से विहित का, कालावधि के लिए प्रकाशित करेगा। धारा 83 अधिकार अभिलेख के प्रकाशन के उपरांत इससे संबंधित सभी पक्षों की प्रतिक्रिया के बाद अंतिम रूप से अधिकार अभिलेख का प्रकाशन किया जाएगा। धारा 84 राजस्व अधिकारी किसी क्षेत्र में सर्वेक्षण के बाद उस जगह पर किसी काश्तकार द्वारा धारित भूमि किसी भूमि का उचित लगान निर्धारित कर सकेगा। धारा 85 लगान प्रति निर्धारण के दौरान उठने वाले किन्हीं विवादों के अनुरूप राजस्व अधिकारी इस पर उपायुक्त निर्णय कर उचित लगान का निर्धारण करेगा। धारा 86 में है, राजस्व अधिकारी द्वारा जारी किया गया अंतिम सर्वेक्षण अधिकार अभिलेख के बाद विभिन्न पक्षों के बीच का कोई विवाद अगर आएगा तो उसे राजस्व अधिकारी के समक्ष आवेदित किया जाएगा, लेकिन राजस्व अधिकारी इसमें से किसी विशिष्ट मामले के विचारण के लिए किसी समक्ष सक्षम न्यायालय को इसे अतिरिक्त कर सकेगा। धारा 87 ऊपर वर्णित किसी विवाद या निर्णय आने पर उसे भी अधिकार अभिलेख में शामिल किया जाएगा। 88 राज्य सरकार द्वारा नामित कोई राजस्व अधिकारी अधिकार अभिलेख के प्रारूप में की गई किसी प्रविष्टि या आदेश की 12 महीने के अंदर पुनरीक्षण करेगा। धारा 89 अधिकार अभिलेख के भूलों के राजस्व अधिकारी द्वारा सही किया जाएगा। धारा 90 अधिकार अभिलेख बनाने की तैयारी में अंतिम प्रकाशन में छः महीने तक कोई उपायुक्त या सिविल न्यायालय किसी आवेदन को ग्रहण नहीं करेगा। धारा 91 और आधार अधिकार अभिलेख की तैयारी के क्रम में किसी न्यायालय में कोई वाद नहीं लाएगा, ठीक है, लाया जाएगा। धारा 92 और इस अध्याय के अधीन अधिकार अभिलेख तैयार कर और विवादों का निश्चय करने में राजस्व पदाधिकारी किसी भूस्वामी और उसके किसी अधिकारी के बीच किए गए किसी वैध करार या समझौते को कार्यान्वित नहीं करेगा। आगे इसके बाद धारा 96 में कि राजस्व अधिकारी द्वारा निर्धारित लगान जिस तारीख को लागू किया हो आ, कि अगले किसी वर्ष के प्रभावित होगा। धारा 97 जहां इस अधिनियम के प्रारंभ में पूर्व बंगाल काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ पचासी में उल्लेखित धारा किसी तरह के किसी अधिकार को अभिलेखित करने का कोई आदेश दिया गया हो तो वहाँ वे विधिमान्य समझे जाएंगे। धारा आगे बढ़ते हैं थर्टीन की ओर। देखिए अध्याय थर्टीन है आगे कि भूमि संबंधित शर्तों एवं उनका रूपांतरण और अभिलेख, धारा 101 से लेकर के 117 तक है। इस अधिनियम के प्रारंभ से और इसके बाद लगान मुक्त व्यक्तिगत कार्य को छोड़कर किसी नई शर्त के साथ भूमि संबंधित व्यवसाय शुरू करने पर नई भूमि संबंधित शर्त डाली जाएगी। धारा 101 किसी अंतिम भूमि संबंधित व्यवसाय जिसके लिए पूर्व शर्त निर्धारित न हो उस पर वहाँ का स्थानीय लोगों का कानून होगा। धारा 102 किसी भूमि संबंधित शर्त के मूल्य का निर्धारण न्यायालय द्वारा करना अनिवार्य हो तो पिछले दस वर्षों या उससे कम समय के लिए औसत मूल्य के बराबर माना जाएगा। धारा 103 और जब लगान की वसूली के किसी बाद में अधिधृत अभिधृति से संबंध भूमि संबंधी शर्तों के मूल्य वसूली की मांग की जाए तो भूमि संबंधित शर्त का मूल्य एक अधिवृत्ति के संबंध में देय लगान आ, का कुल योग उचित लगान से अधिकार होने पर न्यायालय लगान के लिए निर्णय देगा जो उचित होगा। धारा 104 है। या जब कोई आ, किसी भूमि संबंधी शर्तों के अधीन धारित आ, की जाए तो अधिक अभिधारी एवं भूस्वामी राजस्व अधिकारी के पास उन शर्तों के रूपांतरण के लिए लिखित रूप से आवेदन कर सकेगा। ये धारा 105 में बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है कि धारा 106 में क्या दिया गया उसके बारे में जानते हैं। देखिए राजस्व अधिकारी के द्वारा एक अभिलेख तैयार किया जाएगा जिसमें किसी स्थानीय क्षेत्र की विभिन्न भूमि संबंधी शर्तों के लिए एक नियत दर तय होगी। ये धारा 106 था। आगे है अभिलेख तैयार होने पर राजस्व अधिकारी विहित तरीके से इसे प्रकाशित करेगा एवं अभिलेख में किसी प्रकार की त्रुटि के संबंध में कोई आपत्ति प्राप्त करेगा। ये धारा 108 है। राजस्व अधिकारी के किसी आदेश के विरुद्ध विहित रीति से विहित अधिकारी के पास अपील हो सकेगी। धारा 109 है। और आयुक्त या बोर्ड अभिलेख के अंतिम प्रकाशन की तारीख को दो वर्षों के भीतर अभिलेख के किसी भाग के पुनरीक्षण का आदेश दे सकेगा। धारा 110 है। और वस्तु रूपी लगान भूमि संबंधित शर्त है या लगान का वस्तु रूप है, इसका निर्णय राजस्व अधिकारी करेंगे। अगर ऐसा कोई मामला आता है तो धारा 113 है। किसी स्थानीय क्षेत्र में के किसी भाग के लिए भूमि संबंधित शर्त या निर्धारण होने के बाद अभिलेख अंतिम प्रकाशन के बाद आगामी कृषि वर्ष से यह प्रभावी होगा। धारा 114 और इस अध्याय के अधीन कोई भी कार्रवाई इसके पूरी हो जाने के बाद किसी अभि अभिधारी या भूस्वामी के इस अधिनियम के अधीन लगान में कभी या कमी या वृद्धि के दावे के अधिकार का वर्णन नहीं करेगी। धारा 117 है। आगे है अध्याय 14 में कि भूस्वामियों की विशेषाधिकार युक्त भूमि का अभिलेख। देखिए इसमें धारा 118 से लेकर के 124 तक दिया गया है। वैसी भूमि जिसे भूस्वामी एवं स्वयं अपने स्टोक से या अपने सेवकों सेवकों द्वारा भाड़े के मजदूरों द्वारा जोतता हो या किसी अभिधारी द्वारा एक वर्ष के अधिक अवधि के पट्टे पर धारित हो, वैसी भूमि जो रांची या धनबाद जिला के छोड़कर सिंहभूम क्षेत्र के पटमदा, ईचागढ़ तथा चांडिल क्षेत्र के छोटानागपुर, छोटा प्रमंडल के चिरांद के रूप में ज्ञात है और धनबाद जिले के सिंहभूम और क्षेत्र के पटमदा और ईचागढ़ और चांडिल थाने में मान के रूप में ज्ञात है, वैसी भूमि जो छोटानागपुर भूधृति अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर के अधीन तैयार किसी रजिस्ट्री में मांझियांश या बैठ बैठ होता है। ठीक है, भूस्वामी के विशेषाधिकार युक्त भूस्वामी कहलाएगी। धारा 118 और राजस्व सरकार अधिसूचना द्वारा किसी राजस्व अधिकारी को विशेषाधिकार युक्त भूमि का सर्वेक्षण कर अभिलेख तैयार करने का निर्देश है। आगे इसके बाद कि धारा 119 है इसमें देखिए 120 धारा में क्या है कि अभिलेख तैयार करने के दौरान धारा तिरासी, चौरासी, सतासी, अठासी, नब्बे और पंचानवे, छियानवे जहाँ तक वे लागू हो सके ऐसे अभिलेख पर उसी प्रकार लागू होंगे। धारा 120। देखिए आगे है कि कोई भूमि भूस्वामी की विशेषाधिकार युक्त भूमि है या नहीं, इसका निर्णय राजस्व अधिकारी भूस्वामी और भूमि के किसी भी अभिधारी के आवेदन पर तथा व्यय के लिए अपेक्षित राशि जमा कर देने पर अभिलिखित कर सकेगा। धारा 121 है। रजिस्टर में मांझी हास और बैठ खेता के रूप में दर्ज किसी भूमि को किसी भूस्वामी के विशेषाधिकार युक्त भूमि के रूप में दर्ज नहीं किया जाएगा। धारा 124 इस अध्याय के अधीन राजस्व पदाधिकारी के आदेश से विहित पदाधिकारी के समक्ष विहित रीति से अपील होगी। धारा 126। चलिए आगे इसके बाद की अध्याय 15। देखिए अधिकार अभिलेख और तथा खुटकटी अधिकार वाले रैयत, ग्राम मुखिया और अभिधारियों के अन्य वर्गों की बाध्यताएं क्या है, धारा एक सौ सत्ताईस से एक सौ चौंतीस। देखिए, राज्य सरकार किसी निर्दिष्ट स्थानीय क्षेत्र में खुटकटी अधिकार प्राप्त रैयत, ग्राम मुखिया और अभिधारियों के किसी अन्य वर्ग के अधिकारी या बाध्यताओं का एक अभिलेख राजस्व अधिकारी तैयार करेंगे, धारा एक सौ सत्ताईस। आगे है कि तैयार अभिलेख में किसी प्रविष्ट की शुद्धता के संबंध में या उसमें किसी गलत लोक के संबंध में कोई विवाद उठे, वहां अभिलेख के अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख से तीन महीने के भीतर किसी भी समय राजस्व पदाधिकारी के समक्ष वाद किया जा सकेगा। ये धारा एक सौ तीस है। जब किसी स्थानीय क्षेत्र के लिए खुटकटी अधिकार युक्त अभिधारियों के अधिकार तथा बाध्यताओं का अभिलेख इस अध्याय के अधीन तैयार कर लिया जाए तो ऐसे क्षेत्र में ऐसी कोई भूमि जो अधिकार लेख में प्रविष्ट नहीं किया जाए गया हो, ऐसी भूमि के रूप में मान्यता प्राप्त होगी जिसके संबंध में खुटकटी अधिकार अर्जित किया जा सकेगा, धारा एक सौ चौंतीस। आगे है ध्यान नंबर सोलह। देखिए, उपायुक्त द्वारा संज्ञेय विषयों की न्यायिक प्रतिक्रिया, धारा 135 से लेकर के दो सौ उनतीस। देखिए, उपायुक्त इस अधिनियम के अधीन वादों की सुनवाई के लिए अपनी अधिकारिता के स्थानीय सीमाओं के भीतर किसी भी स्थान पर न्यायालय लगा सकेगा। ठीक है, ये धारा 135 है। उपायुक्त किसी उप कलेक्टर या राजस्व अधिकारी के से कोई वाद या आवेदन वापस ले के ले सकेगा, धारा एक सौ सैंतीस है। कोई भूमि अगर एक से अधिक जिले या अनुमंडल में स्थित हो तो इसके बाद की सुनवाई उस भूमि से के ज़्यादा हिस्से वाले जिले या अनुमंडल के अंदर भी की जाएगी, धारा एक सौ अड़तीस है। आगे है कि पट्टे के प्रदान या वचनबद्ध के प्रतिलेख या अभिधारी द्वारा दे लगान निर्धारण या कृषि भूमि के किसी काश्तकार को देख बेदखल करने या पट्टा को रद्द करने से निर्धारित सभी वादों का केवल उपायुक्त द्वारा संचालन लिया जाएगा, धारा एक सौ उनचालीस। अध्याय बारह के उप उपबंधों के अधीन रहने आ, रहते हुए कोई भी ऐसे न्यायालय ऐसे किसी विशेष विषय के संबंध में किसी वाद को ग्रहण नहीं करेगा जिसका बाबत आवेदन धारा एक सौ उनचालीस के अधीन उपायुक्त के द्वारा संज्ञेय हो और इसे किसी आवेदन या उपायुक्त के निर्णय इस अधिनियम के अपील संबंधी उपबंधों के अधीन होगा। ये धारा एक सौ उनचालीस के क है। एक ही ग्राम भूमि धारण करने वाले अभिधारियों की किसी भी संख्या द्वारा उनके विरोध कोई वाद या आवेदन सामूहिक रूप से उपायुक्त के पास दिया जा सकेगा, धारा एक सौ चालीस वो था। आगे है।
इसके बाद कि धारा 141 से 176 तक उपायुक्त के न्यायालय के में वादों का निपटारा और गवाही एवं प्रस्तुत करने की प्रतिक्रिया पर निर्णय का वर्णन है। यदि वाद की अंतिम सुनवाई के दिनों के पक्ष में हाजिर न हो तो मामला खारिज कर दिया जाएगा। यदि दोनों में से एक ही पक्ष उपस्थित हो तो वाद का विवरण अन्य पक्षों की अनुमति की मौजूदगी साबुत जो है वो साबुत के आधार पर कर दिया जाएगा। धारा एक सौ उनहत्तर में ये था। आगे है कि उपायुक्त इस अधिनियम के अधीन किसी वाद या अन्य कार्रवाई में अपने अधीन अधीनस्थ किसी पदाधिकारी से या कोई ऐसा व्यक्ति जिसे उपायुक्त ठीक समझे से विवादग्रस्त विषय के संबंध में स्थानीय जांच करवा सकता है। एक सौ इकहत्तर में है ये। उपायुक्त के समय भूस्वामी और अधिकारी के बीच किसी वाद के अभि अभिधारी या अन्य व्यक्ति या अभिवचन करे कि अभिधारी द्वारा धारी धारित भूमि का लगान प्राप्त कर करने का अधिकार ऐसे अन्य व्यक्ति को इस आधार पर है कि वह दावा करता है कि वह संस्थित किए जाने वाले समय के पूर्व में ऐसा लगान प्राप्त और उपभोग किया है तो ऐसे अन्य व्यक्ति को वाद का पक्षकार बना लिया जाता है। यह धारा सतहत्तर में है। आगे है कि अंधी भोगी रैयत की बेदखली के लिए वाद लगान के बकाये के लिए किसी अभिधारी के पट्टे का रद्दकरण, किसी अंधी भोगी रैयत को लगान का बकाया देने में असफल होने के आधार पर बेदखल करने या अभिधारी का पट्टा रद्द करने के इच्छुक भूस्वामी ऐसी बेदखली एक ही वाद में बेदखली या रद्दकरण के लिए और बकाये की वसूली के लिए वाद ला सकेगा। ठीक है, उपायुक्त द्वारा किसी अंधी भोगी रैयत को बेदखली या बकाया भुगतान न करने के लिए उसके पट्टे के रद्दकरण की सभी डिग्री आ, में बकाये की रकम पर उस पर ब्याज एवं वाद का खर्च का भुगतान करने का निर्देश देगा। धारा एक सौ अठहत्तर था यह। किसी अंधी भोगी रैयत जिसको भूमि से बेदखल करने का आदेश दिया गया हो, बेदखली के आदेश के पूर्व की उपजाएं हुई फसल को काटने का हक रैयत को होगा। धारा एक सौ अठहत्तर के का है। रैयत को पट्टा देने के आदेश के बावजूद तीन महीने तक भूस्वामी के द्वारा पट्टा नहीं दिए जाने पर उपायुक्त अपने हस्ताक्षर से उसे पट्टा दे सकेगा। धारा एक सौ उनासी। उपायुक्त द्वारा पारित आदेश के निष्पादन के अगले तीन वर्षों तक किसी भी आवेदन को लिया जाएगा। धारा एक सौ इक्यासी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद की कुर्की और विक्रय से छूट धारा एक सौ छियासी उपायुक्त द्वारा पारित आदेश के निष्पादन को निम्नलिखित को कुर्की और विक्रय से छूट प्राप्त होगी, जिसमें कि क है निर्णित ऋणी उसकी पत्नी और बच्चे के पहनने के वस्त्र और बिस्तर, कृषि कर्म का औजार, मवेशी एवं कृषि हेतु बीज, घर की सामग्री और भवन जो कृषक का है, लेखा बही, निजी सेवा का कोई अधिकार, श्रमिक और घरेलू सेवकों की मजदूरी और भावी भरण पोषण का अधिकार। आगे है कि किसी रैयत के विरुद्ध लगान के बकाये की डिग्री का निष्पादन निर्गित निर्णित ऋणी की सिविल कारागार में निरुद्ध करके या उसके दखल के घर तथा उसकी सामग्रियों एवं उसके सटी उपभोग के लिए आवश्यक भूमि की बिक्री के रूप में नहीं किया जाएगा। धारा एक सौ छियासी के क। किसी निर्णित ऋणी सिविल जेल से मुक्त कर दिया गया हो तो उसे आदेश के अधीन दूसरी बार कारारुद्ध नहीं किया जाएगा। धारा एक सौ बानवे। यदि उपायुक्त द्वारा किसी संयुक्त भूवृत्ति के अंशधारी पक्ष में भूवृत्ति के लगान शेयर के लिए डिग्री देता है तो ऐसी भूवृत्ति को बिक्री के लिए आवेदन तब तक नहीं किया जाएगा जब तक कि उसका निष्पादन उस जिले के भीतर जहां वाद संस्थगित किया गया हो निर्णित ऋणी की किसी जंगम संपत्ति के विरुद्ध न कर लिया गया हो और जब तक कि ऐसी संपत्ति का बिक्री डिक्री के आ, को तुष्ट करने में पर्याप्त प्रमाणित न हो। ऐसी भूदृति की डिक्री उपायुक्त की पूर्व मंजूरी से की गई होगी, जिसमें कि धारा एक सौ छियानवे आएगा। आगे है कि किसी ऐसे धन के भुगतान के रूप में जो ऐसे लगान के बकाये के रूप में देय हो, उपायुक्त द्वारा किसी डिक्री के निष्पादन के रूप में अगर ऋणी के शरीर या जंगम संपत्ति के विरुद्ध निष्पादन द्वारा प्राप्त नहीं की जा सकती है तो ऐसी ऋणी के किसी अस्थावर संपत्ति के विरुद्ध निष्पादन का आवेदन कर सकेगा। धारा एक सौ अंठानवे। अगर किसी ऐसी जमीन जिसे उपायुक्त के लिए निर्णय विक्रय किया जाना हो के लिए नियत दिन के पूर्व उपायुक्त के समक्ष कोई अन्य व्यक्ति हाजिर होकर जंगम संपत्ति के अधिकार का दावा करे तो उपायुक्त ऐसे पक्षकार की परीक्षा संपत्ति प्रवृत्ति विधि के अनुसार परीक्षा करेगा और ऐसी संपत्ति की बिक्री रोक सकेगा, बशर्ते कि उसे ऐसा करने का पर्याप्त कारण दिखाई दे। धारा दो सौ छः। आगे है कि इस अधिनियम के अधीन उपायुक्त द्वारा पारित डिक्री किसी जोत मध्य लगान के बकाये के लिए हो तो डिक्रीदार ऐसे जोत के बिक्री के लिए आवेदन कर सकेगा और इसे बेची जा सकेगी, जिसमें धारा दो सौ आठ में पढ़ना है। यदि किसी जोत के अनुसरण के लिए विक्रय के बाद बिक्री की गई रकम का कोई अंश शेष रह गया हो तो अथवा बिक्री लगाए के बकाये की बिक्री न रहने के कारण जोत या उसके अंश का विक्रय उस धारा के अधीन नहीं किया जा सकेगा तो निर्णित ऋणी की संपत्ति अन्य संपत्ति जंगम और स्थापर के विरुद्ध आदेशिका लागू की जा सकेगी। धारा दो सौ दस। आगे है किसी डिक्री।
के निष्पादन में किसी स्थावर संपत्ति का विक्रय कर दिया गया हो तो ऐसी कोई व्यक्ति जो विक्रय के ठीक पहले ऐसी संपत्ति का स्वामित्व रखता हो अथवा जो विक्रय के पूर्व विधि पूर्वक अर्जित किसी हक के अधीन उसमें हित का दावा करता हो, विक्रय की तारीख से नब्बे दिनों तक कालावधि के भीतर किसी भी समय उपायुक्त के न्यायालय में विक्रय की अपास्त करने के लिए आवेदन कर सकेगा। धारा 212, धारा 215 से 16 में उपायुक्त के कुछ आदेश के विरुद्ध न्यायिक उपायुक्त आयुक्त के पास अपील करने का वर्णन है, जिसमें पहला है कि यह अपील का विनिश्चय उपायुक्त द्वारा किया गया हो तो आयुक्त मामले को लेकर मांग कर मंगाकर उस पर ऐसा आदेश पारित कर सकेगा जैसा कि वह उचित समझे। धारा 217, धारा 220 से लेकर के धारा 223 तक आयुक्त के आदेश के विरुद्ध न्यायिक आयुक्त के यहाँ चलने वाले वादों की प्रक्रिया का वर्णन है। न्यायिक आयुक्त द्वारा पारित किसी अपील डिक्री के विरुद्ध या धारा 215 के अधीन अपील पर पारित किसी आदेश के विरुद्ध विधि पर बल रखने वाले प्रथा के प्रतिकूल आदेश होने पर द्वितीय अपील की जा सकेगी। धारा 224 है, किसी एक मामले में कुछ अपील उपायुक्त के पास तथा सब कुछ न्यायिक आयुक्त के पास अगर हो तो न्यायिक आयुक्त के सभी मामले को अपने पास अंतरित कर सकेगा। धारा 225 है, सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 की प्रथम अनुसूची के आदेश इकतालीस नियम 22 के उपबंध जहां तक के लागू हो सके इस अधिनियम के अधीन उपायुक्त या राजस्व पदाधिकारी के निर्णयों पर सभी अपीलों में लागू होंगे। धारा दो सौ उनतीस। आगे अध्याय सत्रह है कि परिसीमा धारा 230 से लेकर के 238 के बारे में। भारतीय परिसीमा अधिनियम 1908 के उपबंध जहां तक इस अधिनियम से असंगत न हो इस अधिनियम के अधीन सभी वादों, अपीलों और आवेदनों पर लागू होंगे। धारा 230 इस अधिनियम के अधीन स्थित सभी वाद या दिए गए सभी आवेदन जिसके लिए इस अधिनियम में और कहीं परिसीमा की कोई कालावधि उपबंधी नहीं है, वाद हेतु के प्रोद्भूत होने की तारीख से एक वर्ष के भीतर क्रमशः संस्थगित और दाखिल किए जाएंगे। धारा 231, धारा 22 और धारा 41 में वर्णित किसी आधार पर अधिभोगी रैयत या अधिभोगी रैयत की बेदखली के लिए वाद दुरुपयोग की तारीख से दो वर्ष के भीतर संस्थगित किए जा सकेंगे। धारा 233 ऐसे जोत या उसके किसी भाग का जिससे कि किसी अधिभोगी रैयत को विधि विरुद्ध बेदखल कर दिया गया हो, कब्जा वापस पाने का आवेदन ऐसी बेदखली की तारीख तीन वर्षों के भीतर अवश्य संस्थगित कर दिए जाएंगे। धारा दो सौ सैंतीस किसी भूस्वामी या भूस्वामी के अनुदेश पर कार्यालय या कृषि भूमि धारण करने पर किसी व्यक्ति के विरुद्ध अपने कार्यालय पर कृषि भूमि का कब्जा वापस पाने के लिए किसी ग्राम मुखिया द्वारा वाद या आवेदन के कब्जा किए जाने के तारीख से तीन वर्षों के भीतर अवश्य संस्थगित किए जाएंगे। धारा दो सौ अड़तीस। आगे है अध्याय अठारह मुंडारी खुटकदारी के विषय में विशेष उपबंध धारा दो सौ उनचालीस से लेकर के दो सौ छप्पन के बारे में है। पूर्ववर्ती के धारा वे धाराएं जो कि मुंडारी खुट खुटकट्टीदारी पर लागू होने योग्य है, उन व्यक्तियों की उनकी काश्तकारी को लागू करने में इस अध्याय की असली धाराओं के अंतर्गत पठित की जाएगी। धारा दो सौ उनचालीस। आगे है धारा 240 मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी के अंतर्गत पर अंतरण पर प्रतिबंध लगाता है। जैसे कि पहला है, यहाँ पर दिया गया है कि कोई मुंड, मुंडारी या खुटकट्टीदारी अभिधृति या उसका भाग न्यायालय की डिग्री या आदेश के निष्पादन में विक्रय द्वारा हस्तांतरित न होगा, परंतु किसी ऐसे बंधक जिसका रजिस्ट्रीकरण छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के प्रारंभ से पूर्व हुआ है तो देय ऋण के समाधान में किसी काश्तकारी या उसके भाग के विक्रय के लिए किसी न्यायिक न्यायालय द्वारा आदेश किया गया हो तो विक्रय उपायुक्त की पूर्व मंजूरी से किया जा सकेगा। यदि उपायुक्त धारा उपधारा के एक अधीन किसी भी अधिवृत्ति के बिक्री की मंजूरी देने से इनकार कर दे तो वह उस भूमि के कुर कर लेगा और ऐसे इंतजाम करेगा जैसे कि वह ऋण के समापन के लिए यथो यथोचित समझे। तीसरा है कि कोई मुंडारी खुटकट्टीदारी अभिधृति या उसके किसी भाग का कोई बंधक विधि मान्य नहीं होगा, लेकिन कोई सात वर्षों तक का भू भुगतबंद बंधक विधिमन मान्य होगा, परंतु कोई मुंडा मुंडारी खुटकट्टीदारी अभिधारी किसी कृषि प्रयोजन के लिए कर जुटाने की दृष्टि से बिहार उड़ीसा सहकारी सोसाइटी अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अधीन रजिस्ट्रीकृत बैंक को अपनी अभिवृत्ति या उसके अंश में अपना अधिकार संपादन द्वारा अंतरित कर सकेगा। आगे इसके बाद फोर नंबर का कि प्रतिभूमि के मुरकरी पट्टे जब ये मुंडारी या मुंडारियों के किसी समुदाय के खेती के प्रयोजन के लिए दिए जाए आ, या जब ये किसी मुंडारी खेती हर आ, को किसी भूमि के रैयत के रूप में खेती करने के लिए दिए जाए तो आ, उसके सिवा खुटकट्टीदारी अधिभृति या उसे किसी भाग का कोई पट्टा विधि मान्य नहीं होगा। पांचवा, जहां कोई मुंडारी खुटकट्टीदारी अभिधृति मुंडारी खुटकट्टीदारों के समुदाय द्वारा धारित हो वहां अभिधृति या उसके किसी भाग का कोई भुगत भुगत बंद बंधक या मुरकर्री पट्टा तब तक विधि मान्य नहीं होगा जब तक कि यह सभी मुंडारी खुटकट्टीदारी सही सहमति से न किए जाएं। आगे है कि मुंडारी खुटकट्टीदारी अधिवृत्ति या उसके किसी भाग का पूर्वगामी उपधाराओं में यथोपबंधित से अन्यथा किए गए किसी करार द्वारा कोई अंतरण विधिमान्य नहीं होगा। सातवां है कि पूर्ववर्ती उपधाराओं की किसी बात से किसी विक्रय पर उपधारा एक के परंतु के यथो यथा घोषित की सिवाय छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के प्रारंभ के पूर्व किए गए किसी विक्रय या बंधक या पट्टे पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। धारा 241 कतिपय प्रयोजनों के लिए अंतरण। धारा 240 के अंतर्विष्ट किसी बात के होने पर भी कोई मुंडारी खुटकट्टीदारी अपने भूस्वामी की सहमति के बिना अपनी काश्तकारी में समाविष्ट भूमि को किसी ऐसे समुचित या पर्याप्त प्रयोजन के अंतरित कर सकेगा जो उसकी काश्तकारी भूधृति या संपदा में भलाई से हो, जिसमें यह समाविष्ट हो, जैसे कि भूमि का किसी खैराती, धार्मिक और शैक्षणिक प्रयोजन के अथवा विनिर्माण या सिंचाई का प्रयोजन से करना हो, परंतु अंतरण रजिस्ट्रीकरण अभिलेख द्वारा किया जाएगा, जिस पर उपायुक्त की लिखित सहमति प्राप्त कर ली जाएगी। आगे है कि ऐसे किसी अंतरण के सहमति देने की पूर्व उपायुक्त अपना समाधान कर लेगा। काश्तकारी भूस्वामी तथा अन्य जो यहाँ पास स अधिकारियों के अंतरण द्वारा हुई हानि के पर्याप्त प्रतिकर के दे दिया गया है। आगे है कि उपायुक्त के ऐसे किसी अंतरण के सहमति देने या देने से इनकार करने के किसी आदेश के विरुद्ध कोई अपील अध्याय सोलह की रीति से की जा सकेगी। यदि व्यक्ति किसी मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी या उसके किसी भाग का कब्जा धारा 240 के उपबंधों का उल्लंघन करके प्राप्त कर लेती है तो ऐसे उपायुक्त उसे वहां से बेदखल कर कर सकेगा। या धारा दो सौ बयालीस से किसी मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी का लगान उपायुक्त के आदेश से लगान वृद्धि के उपा उपस्थापन के ठीक 20 वर्षों के पहले काश्तकारी सृजन होने पर बढ़ाया जा सकेगा, परंतु इसके अधीन किसी ऐसे काश्तकारी का लगान उस रकम तक नहीं बढ़ाया जाएगा जो रकम उस लगान के आधे से अधिक हो जो लगान उस भूमि के लिए देय होता है। यदि भूमि के अधिभोगाधिकार रखने वाले ऐसे रैयत द्वारा धारित हो। धारा दो सौ तैंतालीस अधिकार अभिलेख होने के बाद किसी मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी पर लगान का बकाया हो तो इसका कोई वाद किसी न्यायालय में नहीं चल सकता है, किंतु भूस्वामी लिखित रूप से उपायुक्त के पास आवेदन करेगा और बारह दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत के अनाधिक प्रतिवर्ष साधारण ब्याज के साथ वसूली हेतु प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। धारा दो सौ चौवालीस में दिया गया है। यदि धारा दो सौ चौवालीस के अधीन किसी कार्रवाई के प्रक्रम के आ, किसी का कोई ऐसा प्रश्न आए जिसके लिए उपायुक्त की राय में सिविल न्यायालयों के उसका वाद अधिक समुचित ढंग से आ, किया जा सकता है तो उपायुक्त ऐसे प्रश्नों को जिले के सिविल न्यायालय में निर्देश कर देगा। धारा दो सौ पैंतालीस जहां अधिकार अभिलेख न हो वहां लगा लगान के बारे में वसूली के लिए भूस्वामी वाद संस्थागित संस्थान कर सकेगा। धारा दो सौ छियालीस यदि कोई मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी खुटकट्टीदारी के एक समूह द्वारा संयुक्त रूप से धारित हो तो धारा दो सौ चालीस के अधीन प्रमाण पत्र दिए जाने पर उस और उसके निष्पादन पर या धारा दो सौ छियालीस के अधीन वाद चलाए जाने पर इस आधार पर आपत्ति की जा आ, सभी खुटकट्टीदारी की कार्रवाई का पक्ष पक्षकार नहीं बनाया गया है तो आपत्ति मानी नहीं जाएगी। धारा दो सौ सैंतालीस जहाँ किसी मुंडारी खुटकट्टीदार के विरुद्ध सरकार के दे किसी धन अथवा किसी भूस्वामी के को दे लगान के लिए बिहार उड़ीसा लोक मांग वसूली अधिनियम 1914 के अधीन प्रमाण पत्र दिया जाए, वहां उपायुक्त उसके द्वारा दखल की गई ऐसी भूमि के कुर्की कर सकेगा। धारा दो सौ अड़तालीस। देखिए आगे है कि सह अधिकारी काश्तकारों के अंशदान की वसूली जब किसी मुंडारी खुटकट्टीदारी ने अपना काश्तकारी का लगान लगान के उस अंश सहित जो उसके सह अंशधारियों या उसमें किसी से देय हो चुका हो तो उसके उक्त अंश ब्याज सहित उसी प्रकार वसूला जा सकेगा, मानो वे भूस्वामी को देय लगान के बकाया हो। धारा दो सौ उनचास। सभी मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी अध्याय बारह के अधीन तैयार अधिकार अभिलेख में वर्णित करेगा। धारा दो सौ पचास। अधिकार अभिलेख में मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी के संबंध में किसी विषय से संबंधित वाद धारा सतासी के अधीन ग्रहण कर नहीं किया जाएगा। धारा दो सौ इक्यावन। अधिकार अभिलेख के प्रकाशन की तारीख तीन महीने के भीतर किसी समय अभिलेख में मुंडारी खुटकट्टीदारी काश्तकारी के किसी प्रविष्ट अथवा उसमें ऐसी काश्तकारी के उसकी प्रसंगतियों के किसी विषय पर विवाद होने पर राजस्व पदाधिकारी के समक्ष वाद लाया जा सकेगा। धारा दो सौ बावन। धारा दो सौ बावन के अधीन राजस्व पदाधिकारी के नीचे पर विहित रीति से और विहित पदाधिकारी के पास अपील होगी। धारा दो सौ तिरपन। जब भी धारा दो सौ बावन के अधीन स्थित अभिलेखों का यह भाग समझा जाएगा। धारा दो सौ चौवन। बंगाली काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ पचासी के अधीन किसी स्थानीय क्षेत्र संपदा भूधृति के संबंधित आदेश निकाले होने पर इसके उपरांत किसी वाद का निर्णय लेने में राजस्व पदाधिकारी की किसी जांच में या साक्ष्य रूप से नहीं लिया जाएगा कि उक्त क्षेत्र में संपदा भूधृति मुंडारी खुटकट्टीदारी है या नहीं। धारा दो सौ पचपन। यदि ऊपर वर्णित अधिनियम से संबंधित आदेश नहीं हो तो ऐसे प्रविष्टियों का साक्ष्य रूप में ली जाएगी। धारा दो सौ छप्पन। आगे है अध्याय उन्नीस के बारे में। अनुपूरक उपबंध धारा दो सौ सत्तावन से लेकर के दो सौ इकहत्तर के बीच। संयुक्त भूस्वामी जब दो या दो से अधिक व्यक्ति संयुक्त स्वामी भूस्वामी हो तो कोई ऐसे कार्य जिसे भूस्वामी से करने की अपेक्षा की जाए तो वह संबंधित सभी पक्षों पर लागू होगा। धारा दो सौ सत्तावन, धारा बीस, बत्तीस, पैंतीस इतना धारा जो यहाँ पर दिया गया है या यहाँ पर जो दिया गया है कि अधीन किसी वाद के किसी उपायुक्त या राजस्व पदाधिकारी के परिवर्तित उपरांतित या अस्पात करने के लिए कोई वाद ग्रहण नहीं किया जाएगा। धारा दो सौ अंठावन। राज्य सरकार इस अधिनियम के उद्देश्य की पूर्ति के लिए नियम बना सकेगी। धारा दो सौ चौंसठ। राज्य सरकार इस अधिनियम के अधीन उक्त बातों के संबंध में जिसके लिए इसके द्वारा कोई प्रक्रिया नहीं हो उपायुक्त की प्रक्रिया के लिए नियम बना सकेगी। धारा दो सौ पैंसठ। अपने कर्तव्यों को पालन के लिए और अपने शक्तियों के प्रयोग में उपायुक्त, आयुक्त और तथा बोर्ड जो कि साधारण निर्देशों के नियंत्रण के अधीन रहेंगे। धारा दो सौ सत्तर। इस अधिनियम की कोई बात किसी विधि द्वारा परिभाषित बंदोबस्ती पदाधिकारियों की शक्तियों और कर्तव्यों को जो इस अधिनियम द्वारा निश्चित नहीं हो, आ, हो उसे प्रभावित नहीं करेगी। धारा दो सौ इकहत्तर। आगे है महत्वपूर्ण बातें। देखिए यहाँ पास है कि 1990 में छियासठवें संविधान संशोधन के द्वारा इस अधिनियम के अध्याय आठ की धारा छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस का और उनचास अध्याय दस की धारा दो इकहत्तर, इकहत्तर का इकहत्तर ख एवं अध्याय अठारह की धारा चालीस, इकतालीस मतलब दो सौ चालीस, दो सौ इकतालीस, दो सौ बयालीस को संविधान की नवी अनुसूची में सम्मिलित किया गया है। नवी अनुसूची में सम्मिलित होने से इस कानून के केवल संसद ही संशोधन कर सकती है, न्यायपालिका इसे हस्तक्षेप नहीं करेगी।
चलिए आगे इसके बाद कि अभी तक के अधिनियम में छब्बीस संशोधन किए जा चुके हैं। अंतिम संशोधन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में किया गया था। प्रमुख संशोधन उन्नीस सौ सैंतालीस के सी एन टी संशोधन अधिनियम, जिसमें कि धारा छियालीस को प्रतिस्थापित किया गया, जिसमें जनजातीय भूमि का अंतरण गैर जनजातीय को करना निषिद्ध किया गया है। सन उन्नीस सौ बासठ में बिहार सरकार ने इस अधिनियम के धारा छियालीस में अनुसूचित जनजाति के साथ साथ अनुसूचित जाति पिछड़ी जातियों के लिए भी जमीन का अंतरण संबंधित जातियों के लिए सुनिश्चित कर दिया है। इस अधिनियम की धारा उनचास जनजातीय भूमि सहित अन्य सभी भूमियों का अंतरण उद्योग, खनिज या इसके सहायक प्रयोजनों के लिए अनुमति देती है। राज्य सरकार ने सन 2016 में इस अधिनियम के धारा उनचास में संशोधन किया, जिसके अनुसार सरकार उद्योग और खनन कार्यों के अलावा आधारभूत संरचना, रेल परियोजना, ट्रांसमिशन लाइन आदि के कार्यों के लिए भी जमीन ले सकेगी। इस अधिनियम के धारा इकहत्तर के क के अनुसार किसी जनजातीय भूमि के किसी गैर जनजातीय अंतरित को अंतरण करने हेतु पुनः जनजातीय अंतरण को वापस दिलाने का प्रावधान है। बुंडू का सूर्य मंदिर और अपोलो हॉस्पिटल की भूमि धारा इकहत्तर के क प्रावधानों के अंतर्गत वापस लिया जा चुका है। धारा इकहत्तर के क के अनुसार एस ए आर कोर्ट में कन्फेंस कंसेशन के सहारे आदिवासी की जमीन गैर आदिवासियों को हस्तांतरित की जाती थी। वर्ष 2016 में सरकार ने प्रस्तावित संशोधन अधिनियम में यह प्रावधान किया है कि अब कंपनसेशन के सहारे आदिवासियों की जमीन गैर आदिवासियों को हस्तांतरित नहीं किया जा सकेगा। साथ ही एस ए आर कोर्ट में जमीन वापसी के मुकदमे दायर होंगे। इस अधिनियम की धारा दो सौ इकतालीस मुंडारी खुटकट्टीदारी का कुछ खास स्थिति में अंतरण की आज्ञा देती है, लेकिन इसके लिए उपायुक्त की पूर्व अनुमति आवश्यक है। मुंडारी खुटकट्टीदारी भूमि के संबंध में भू वापसी का प्रावधान धारा दो सौ बयालीस के अंतर्गत किया गया है। इस अधिनियम की एक प्रमुख धारा इक्कीस है, जो किसी भी रैयत को स्थानीय रीति रिवाज के अनुसार भूमि के उपयोग की आज्ञा देती है, जिसे जिससे कृषि योग्य भूमि के रूप में स्वरूप में अगर परिवर्तन होता है तो रैयत की अपनी भूमि से बेदखल होना पड़ सकता है। जनजातीय समाज के अंतर्गत ऐसा एक ऐसा वर्ग उत्पन्न हो गया है जो कि तत्कालिक आवश्यकता के अनुसार अपनी भूमि का उपयोग कृषि कार्य के रूप में नहीं करना चाहता है। सन 2016 के राजस्व सरकार राज्य सरकार द्वारा प्रतिस्थापित संशोधन में मालिक को जमीन की प्रवृत्ति बदलने का अधिकार देने का निर्णय लिया है। इससे अब तक जमीन मालिक अपने कृषि योग्य जमीन का व्यावसायिक उपयोग कर सकेगा। इस जमीन पर मकान, दुकान आदि का निर्माण किया जा सकेगा। इस अधिनियम में भू वापसी के लिए 2010 ईस्वी में अर्जुन मुंडा सरकार बनने के बाद धारा 46 को सख्ती से लागू करने का आदेश दिया गया था। माननीय झारखंड उच्च न्यायालय का 25 जनवरी 2012 का निर्णय धारा 46 में पिछड़ी जातियों एवं अनुसूचित जातियों के लिए जमीन अंतरण उपायुक्त की पूर्व अनुमति को आवश्यक बना दिया, जिससे राज्य में चल रहे रियल इस्टेट व्यवसाय बुरी तरह से प्रभावित हुए। धारा छियालीस जनजातीय भूमि का लीज पाँच साल से ज़्यादा को करने का आज्ञा नहीं देती है, जिसके कारण बैंकों के द्वारा जनजातीय भूमि के एवज में लोन मिलने में कठिनाई होती है। वर्तमान में इस अधिनियम से संबंधित करीब बीस हज़ार वाद न्यायालयों में लंबित है। और आगे है कि 2001 में केंद्र सरकार द्वारा कराए गए जमीन जनजातीय सर्वेक्षण में यह बात स्पष्ट रूप से उभर कर सामने आई कि इस कानून के रहते हुए भी जनजातीय समाज के सदस्यों द्वारा रांची, जमशेदपुर, गुमला, लोहरदगा जैसे शहरों के आसपास तेजी से भूमि का अंतरण किया गया है। आगे है कि वर्तमान में काश्तकारी अधिनियम जमींदारों एवं रैयत रैयत के संबंधों में परिभाषित करने के लिए लाया गया था। इसके अंतर्गत लगान वसूली, लगान निर्धारण, लगान की कमी जैसी समस्याओं के निदान के लिए प्रावधान है। अधिनियम के केंद्र में उपायुक्त को रखकर सारे अधिकार उन्हें दिए गए, लेकिन जमींदार उन्मूलन के पश्चात सरकार स्वयं जमींदार की स्थिति में आ गई। इस कारण से सरकार के हित में एवं रैयत के हित में कई बार प्रतिस्पर्धा देखी गई है। बदलते परिवेश में राजस्व न्यायालय, राजस्व पदाधिकारी, काश्तकारों की समस्या, भूमि के वर्गीकरण, भूमि की उपयोगिता और ग्रामीण समाज में परिवर्तन आदि को लेकर नई नई तरह की समस्याएं खड़ी हो रही है, जिसका जिनका समाधान वर्तमान स्वरूप में काश्तकारी अधिनियम के अंतर्गत उपलब्ध नहीं है। राजस्व न्यायालय एवं राजस्व पदाधिकारियों की भूमिका नए ढंग से रेखांकित किए जाने की आवश्यकता है। भूमि के वर्गीकरण और भूमि की उप, उपयोगिता को लेकर कानून भी प्रावधानों में आवश्यक संशोधन जरूरी है। ऐसी संशोधन की जरूरत है जो जनजातीय हितों को सुरक्षित रखते हुए झारखंड के विकास का मार्ग प्रशस्त कर सके। आगे है संथाल परगना भूधारण अनुपूरक उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ उनचास। देखिए, संथाल परगना जिले का निर्माण अठारह सौ छप्पन ईस्वी में किया गया, जिसके अंतर्गत भागलपुर एवं बीरभूम जिले के हिस्से सम्मिलित किए गए। इस क्षेत्र में पुराना नाम जंगल तरी ट्रैक था। इस क्षेत्रीय भूभाग में मुख्यतः जनजातीय निवासी थे। जंगल तरी ट्रैक को ही दामिन कोह के नाम से जाना जाता है। इसे प्राचीन काल में नरीखंड भी कहा जाता था। यह क्षेत्र किसी भी शासनकाल में किसी के अधीन नहीं रहा था। इस क्षेत्र में मूल निवास निवासी पहाड़िया थे। इस क्षेत्र के एक विशेषता यह है कि इसके अंतर्गत आने वाले जागीर या जमींदारों को राजस्व पूंजी में तो तौजी नंबर से दर्शाया गया है। इन तौजियों के जागीरदार और जमींदार भूमि राजस्व के लगान एवं शोध शेष भुगतान संबंधित जिलाधीश को किया करते थे। जमींदारी उन्मूलन के पश्चात यह प्रथा समाप्त कर दी गई है। इस क्षेत्र में अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पहला रैयती कानून संथाल परगना सेटलमेंट रेगुलेशन एक्ट अठारह सौ बहत्तर पारित किया गया। संथाल परगना क्षेत्र में यह पहला काश्तकारी कानून था। इसी कानून से संथाल परगना में काश्तकारी की अवधारणा विकसित होती गई। मिस्टर गैंजर की बंदोबस्ती रिपोर्ट देखने के बाद तत्कालीन बिहार सरकार ने संथाल परगना इंक्वायरी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस का गठन किया गया। इस कमेटी की सिफारिश के आधार पर संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास का निर्माण किया गया। इस अधिनियम में कुल आठ अध्याय एवं बहत्तर धाराएं हैं। अध्याय इसमें देखिए, पहला है यहाँ पास कि संक्षिप्त नाम, प्रारंभ और विस्तार। यह संथाल परगना भूधारण अधिनियम उन्नीस सौ उनचास कहलाएगा। यह उस तारीख को लागू होगा जो राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा नियत करे। यह समस्त संथाल परगना में लागू होगी जिसमें दुकान सॉरी जिसमें दुमका, साहेबगंज, गोड्डा, देवघर, पाकुड़ एवं जामताड़ा जिले हैं। धारा एक है ये। अधिनियम का स्थानीय विस्तार, परिवर्तन के आधार अधिकार और किसी क्षेत्र अविशेष में अधिनियम की वापसी का प्रभाव राज्य सरकार अधिनियम द्वारा संथाल परगना प्रमंडल के किसी भी भाग से इस अधिनियम अथवा इसके किसी भाग को वापस ले सकती है और उसी प्रकार इस अधिनियम अथवा इसके भाग को उसी क्षेत्र में लागू कर सकती है जहां से यह वापस ले गई ले गई ले ली गई है। आ, किसी क्षेत्र के से अधिनियम या इसके किसी भाग को वापस करने में उस क्षेत्र आ, में अधिनियम के पूर्व प्रवर्तन अथवा उसके अधीन विधिवत किए गए अथवा किए जाने वाले किसी आ, कार्य को प्रभावित नहीं करेगी। वापसी से पहले ऐसे क्षेत्र में संबंध इस अधिनियम के अधीन किए गए अपराध के संबंध में दिए गए किसी अर्थदंड जब्ती अथवा दंड को प्रभावित नहीं करेगी। ठीक है, आगे इसके बाद की परिभाषाएं देखिए धारा फोर में कि कृषि वर्ष का अर्थ जहाँ बांग्ला साल चलता है वहाँ पर बैसाख प्रारंभ बैसाख से प्रारंभ होने वाले वर्ष से है। जहाँ फसली साल चलता है प्रथम आश्विन से प्रारंभ होने वाले वर्ष से पूर्व है। जहाँ राज्य सरकार भूस्वामी है वहाँ अप्रैल के पहले दिन से प्रारंभ हो रहा वर्ष कृषि वर्ग वर्ष होगा। ठीक है, भुक्तबंध अथवा पूर्ण भोगत बंधक का अर्थ ऋण के रूप में अग्रिम दी गई अथवा अग्रिम दी जाने वाली राशि के भुगतान के प्रयोजन के लिए रैयत की जोत अथवा उसकी जोत की आंशिक हित में इस शर्त पर हस्तांतरण से है कि कुल सूद सहित ऋण बंधक की अवधि में जोत अथवा आंशिक जोत से अद्भुत लाभ द्वारा चुकता समझा जाएगा। खास ग्राम का अर्थ किसी ग्राम से है जहां न तो मूल रैयत हो न उस समय के लिए कोई ग्राम प्रधान हो। इस बात का विचार किए बिना कि ग्राम में पहले मूल रैयत अथवा ग्राम प्रधान था या नहीं। ठीक है, आगे इसके बाद कि भूस्वामी का अर्थ ग्राम प्रधान अथवा मूल रैयत से भिन्न उक्त व्यक्ति से है जिसे लगान पाने का अधिकार हो और इसमें भू स्वत्वधारी मध्य स्वत्वाधिकारी घटवाल और सरकारी सरकार भी सम्मिलित है। पांचवा, रैयत का अर्थ भूस्वामी से भिन्न किसी व्यक्ति से है जिसमें स्वयं अपना अथवा अपने पारिवारिक सदस्यों अथवा भाड़े के मजदूरों द्वारा जोतने के लिए भूधारण कराने का अधिकार प्राप्त किया गया है। ठीक है, ग्राम प्रधान अपनी निजी जोत यदि कोई हो का रैयत समझा जाए। और छठा है कि संस्थाल स्वीट रूल्स का अर्थ है संथाल परगना अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा एक के खंड दो के अधिनियम सैंतीस के अधीन नियुक्त अधिकारियों द्वारा संथाल परगना के नागरिक न्याय शासन प्रबंध के पालनार्थ राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देश से हैं। ठीक है, सातवां है भूधारक से भूधृति धारक ग्राम प्रधान एवं मूल रैयत सम्मिलित हैं। ठीक है, आगे है अध्याय दो के बारे में। देखिए अध्याय दो, ग्राम प्रधान का और मूल रैयत, धारा पाँच से ग्यारह इसमें है। देखिए, किसी खास ग्राम के रैयत या भूस्वामी के आवेदन पत्र देने पर तथा विनिहित रीति से निश्चय ग्राम के जमाबंदी रैयतों से कम से कम दो तिहाई रैयतों की सहमति से उपायुक्त उस ग्राम के प्रधान की नियुक्ति करेगा। धारा पाँच ए था, किसी ग्राम का जो खास नहीं है, जो ग्राम प्रधान की मृत्यु हो जाए तब ग्राम ग्राम का भूस्वामी इस घटना के तीन महीने के अंदर ग्राम प्रधान की नियुक्ति के लिए उपायुक्त को प्रतिवेदन देगा। धारा छः, ग्राम प्रधान नियुक्ति होने पर ग्राम प्रधान को यह कबूलियत लिखना पड़ेगा कि वह अपने पद के कार्य संपादन में राज्य सरकार के द्वारा बनाए गए नियमों में शासित होगा। धारा सात है, जब कभी आखिरी ग्राम प्रधान के उत्तराधिकारी के अतिरिक्त कोई अन्य ग्राम प्रधान नियुक्त किए जाए तो ग्राम के भूस्वामी का यह कर्तव्य होगा कि वह नियुक्ति तिथि से तीन महीने के अंदर उसे ग्राम का अधिकार अभिलेख दे दे। धारा आठ है, या ग्राम प्रधान को पदांतरण का किसी प्रकार का अधिकार नहीं होगा। धारा नौ है, कोई बंजर भूमि जो मूल रैयत या सहरैयत द्वारा आबाद लायक बनाई गई हो या कोई प्रति जोत जो मूल रैयत का सहरैयत के अधिकार में पाया जाए, इस अधिनियम से मूल रैयत या सहरैयत के अपरावर्तनीय रैयती जोत समझी जाएगी। धारा दस है, या इस अधिनियम के अनुसार ग्राम प्रधान के मूल रैयतों में रैयतों पर लगाए गए आ, तथा उन आ, उनसे वसूले गए सभी जुर्माने प्रधानों की पुरस्कार निधि कही जाने वाली निधि में जमा की जाएंगे। इसका व्यय उपायुक्त के निर्देश से होगा। यह धारा इलेवन है। अध्याय तीन है। देखिए अध्याय तीन में बारह से छब्बीस तक रैयत के बारे में इसमें बताया गया है, जिसमें कि इस अधिनियम के से रैयतों का निम्नलिखित वर्ग होगा। धारा बारह में क में निवासी जमाबंदी रैयत, ख में है गैर निवासी जमाबंदी रैयत और ग में है नए रैयत। तो देखिए हम लोग क जानते हैं निवासी जमाबंदी रैयत क्या है। वैसे रैयत जो गांव में रहते हैं या जिनका पारिवारिक आवास उस गांव में है, इसको बोलते हैं निवासी जमाबंदी रैयत। एक है गैर निवासी जमाबंदी रैयत, वैसे रैयत जो उस गांव में नहीं रहते हैं या जिनका पारिवारिक वास स्थान उस गांव में नहीं है। और अगला है नए रैयत, वे व्यक्ति जो नए रैयत के रूप में अभिलिखित हैं। देखिए भूमि उपयोग के संबंध में रैयत के अधिकार के बारे में है यहाँ पास दिया गया है, ठीक है। तो चलिए हम लोग जानते हैं इसके बारे में। रैयत उस भूमि आ, का आ, जो उसकी जोत में पड़ती है किसी भी रीति से जो स्थानीय प्रचलन या रीति रिवाज से अधिकृत है या किसी स्थानीय प्रचलन या रीति रिवाज के अनैच्छिक किसी रीति से जो भूमि के मूल विशेष के रूप में नष्ट न करे या जिससे वह जोतने कोड़ने के अयोग्य न हो जाए, उपयोग कर सकता है। धारा तेरह। भूस्वामी द्वारा कोई रैयत उसके जोत के बिना उपयुक्त के आदेश पर बेदखल नहीं किया जा सकता है। धारा चौदह। रैयत को अपने उपयोग के लिए अपनी जोत में बिना किसी अधिकार शुल्क के ईंट या खपड़े बनाने का अधिकार होगा। धारा पंद्रह। कोई रैयत भूस्वामी में अनुमति के बिना अपनी जोत या बंदोबस्त के साथ भूमि में पीने योग्य पानी या सिंचाई प्रयोजनों के लिए बांध, आहर, तालाब, कुआं आदि का निर्माण खुदाई कर सकता है, बशर्ते इससे किसी अन्य के क्षति न पहुंचे। क्षति पहुंचने या पहुंचने का संभावना होने पर इसका सही निर्णय उपायुक्त करेंगे। रैयत बिना शुल्क में ऐसे जलाशयों के मछली तथा अन्य उत्पादन का उपयोग कर सकता है। धारा सोलह। रैयत अपनी जोत में किसी भी भूमि पर वृक्ष, उद्यान या बांस लगा सकता है जो उसे काट कर गिरा जा सकता है, उसे उपयोग कर सकता है, लेकिन किसी महुआ वृक्ष को अनुमंडल पदाधिकारी की अनुमति के बिना नहीं काट सकता है। उसे अपनी जोत में अपने द्वारा लगाए गए वृक्षों पर बिना शुल्क के ला उप, उपार्जने या रेशम कीट पालन अधिकार होगा। धारा सत्रह। रैयत अपने या अपने परिवार के घरेलू या कृषि प्रयोजनों के लिए अपनी जोत या कच्चे या पक्के भवनों का बना सकता है। ये धारा अठारह और धारा उन्नीस है जोत के विभाजन तथा लगान के वितरण के बारे में, जिसमें कि तीन प्रकार के नियम यहाँ पर है। देखिए पहला है कि भूस्वामी तथा ग्राम प्रधान या मूल रैयत यदि कोई हो तो कि इसकी सहमति से जोत का विभाजन या उसके लगान का वितरण होगा। अगला दूसरा है कि अगर न्यायालय के आदेश या किसी भी अन्य प्रकार से जोत का बंटवारा या उपविभाजन का विषय हो एवं सम्मिलित पक्ष आपसी समझौते से या भूस्वामी या ग्राम प्रधान का मूल रैयत की यदि कोई हो सहमति से जोत के लगान के विवरण वितरण के असमर्थ हो तो पक्षों में कोई व्यक्ति जोत के लगान वितरण के लिए उपायुक्त को आवेदन पत्र दे सकता है और यदि जोत के किसी भाग का लगान तीन रुपये से कम होगा तो किसी भी स्थिति में ऐसी जोत का उपविभाजन नहीं होगा। ठीक है, चलिए आगे इसके बाद धारा बीस में रैयत के अधिकार के हस्तांतरण के बारे में यहाँ पास धारा बीस में दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद आ, जो कि है अध्याय फोर में। ठीक है, अध्याय फोर हम लोग पढ़ते हैं, उसमें रैयत के हस्तांतरण के बारे में था, उसको हम लोग स्किप कर दिए। देखिए धारा फोर में यहाँ पास है कि बंजर भूमि एवं खाली जोतों की बंदोबस्ती। ठीक है, धारा सत्ताईस से लेकर के बयालीस तक है इसमें। देखिए धारा सत्ताईस, बंजर भूमि की बंदोबस्ती विनिहित प्रपत्र में पट्टे या अमलनामों के द्वारा की जाएगी। ठीक है, इसकी चार प्रतियां तैयार की जाएगी। एक प्रति रैयत को, एक उपायुक्त को, एक भूस्वामी को और चौथी ग्राम प्रधान या मूल रैयत को दी जाएगी। धारा अट्ठाईस, बंजर भूमि या खाली जोत के बंदोबस्ती करने के अधिकार अभिलेख में दर्ज सिद्धांतों का अतिरिक्त निम्न बातों पर ध्यान दिया जाएगा, जिसमें कि क है प्रत्येक रैयत की आवश्यकताओं और उसकी आबाद लायक बनाने और आबाद करने की क्षमता के अनुसार भूमि का उचित एवं साम्यपूर्ण वितरण। ख में है कि ग्राम समुदाय, समाज या राज्य के प्रति की गई सेवाएं हेतु कोई विशेष दावा। ग में है रैयत की जमाबंदी भूमि से बंजर भूमि का सानिध्य या साम्य। घ में है उन भूमिहीन श्रमजीवियों के हेतु व्यवस्था जो गांव के वास्तविक अस्थायी निवासी तथा जिसके संबंध में यह दर्ज है कि इसका गांव के निवास गृह है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं कि कोई मूल रैयत या ग्राम प्रधान बिना उपायुक्त की अनुमति से अपने साथ या किसी मूल रैयत के साथ कोई बंजर भूमि या खाली जोत बंदोबस्त नहीं करेगा। धारा उनतीस है। भूस्वामी में सहमति के उपायुक्त के अनुमोदन के बिना बंदोबस्ती के प्रयोजन के लिए उपविभाजन नहीं किया जाएगा। धारा तीस है। इस अधिनियम के अन्यथा उपबंधित के सिवाय यदि दो या उससे अधिक ग्राम प्रधान सह मूल्य रैयत या भूस्वामी किसी ऐसे गांव में हो जिसे वे संयुक्त रूप से रखते हो तथा बंजर भूमि की बंदोबस्ती इस प्रकार से ग्राम प्रधानों का सह मूल रैयतों का भूस्वामियों द्वारा संयुक्त रूप से नहीं की गई हो तो आपत्ति होने पर उपायुक्त के विवेक से बंदोबस्ती रद्द या उपांतरित कर दी जा सकती है। धारा इकतीस है। यदि कोई व्यक्ति ग्राम प्रधान या मूल रैयत या भूस्वामी के द्वारा बंजर भूमि या खाली जोत की बंदोबस्ती कराने या बंदोबस्ती अस्वीकार करने की क्रिया के क्षुब्ध हुआ हो तो अथवा यदि वह ऐसी भूमि या जोत के संबंध में किसी अन्य व्यक्ति के किसी काम के क्षुब्ध हुआ तो जिस तिथि को बंदोबस्ती के अनुसार भूमि का उद्धार प्रारंभ किया गया हो या बंदोबस्ती अस्वीकृत कर दी गई हो तो इसके एक वर्ष के भीतर उपायुक्त के यहाँ आवेदन दे सकता है। धारा बत्तीस है। यह बंदोबस्त की गई भूमि अगर पाँच वर्ष की अवधि के भीतर आबाद नहीं किया गया हो तो जमाबंदी रैयत के ग्राम प्रधान या मूल रैयत के भूस्वामी के आवेदन पत्र देने पर उपायुक्त को यह अधिकार होगा कि वह बंदोबस्ती को रद्द कर दे तथा नियम पूर्वक पुनः ऐसी बंदोबस्ती कर दे। धारा तैंतीस है यह। और गांव के बंजर भूमि का समुचित भाग जहेर थाना और ये जो है जितने भी दिए गए हैं जिसमें कि मूल रैयत या उपायुक्त की राय से बंदोबस्ती की जा सकती है। आगे है सिंचाई के लिए पेयजल एवं पेयजल के लिए या बाढ़ की रक्षा के लिए किसी बंजर भूमि की बंदोबस्ती रैयत ग्राम प्रधान का मूल रैयती या भूस्वामी के उपायुक्त के अनुमोदन के बिना बिना बंदोबस्ती नहीं किया जाएगा। इन जगहों पर सिंचाई, स्नान, धोने आ, आ, या पीने के कामों के लिए कोई कार्य नहीं किया जाएगा। धारा पैंतीस है। गांव की सीमा पर नदिकाओं या नालों या जितने भी यहाँ पास दिए गए हैं सीमा चिन्हों, रास्ते, पूजा स्थल या रहती कोई प्रयोजन के परिवर्तन नहीं करेंगे और इनका किसी रैयत के साथ बंदोबस्ती भी नहीं होगी। ठीक है, देखिए गांव के सभी रैयतों के अधिकार होगा कि वे अपने मवेशियों को ग्राम के भीतर अभिले अभिलेखांकित चारागाह में तथा उसका उपायुक्त द्वारा धारा अड़तीस के अनुसार अलग किए गए चारागाह तथा गांव की उस बंजर भूमि में जो संथाल परगना बंदोबस्त नियम विनियम के अनुसार गांव से अलग कर दी गई हो, तो धारा चौंतीस है वह के अनुसार वन वृद्धि के लिए खड़ा वन वृद्धि के लिए छोड़ी गई हो चरा सकता है। ठीक है, धारा सैंतीस है यह। कोई भूमि जो ग्राम चारागाह या गोचर के रूप में अभिलेखांकित हो किसी भी व्यक्ति द्वारा चराई गई चराई से भिन्न किसी प्रयोजन के लिए प्रयुक्त नहीं की जा सकती है। यदि वे गांव के कुल रकबे के पाँच प्रतिशत के कम हो तो उपायुक्त, भूस्वामी, ग्राम प्रधान या रैती के राय में गांव बंजर भूमि के समुच्च क्षेत्र चराई के लिए पृथक किया जा सकता है। धारा अड़तीस है यह। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके आगे है कि भूस्वामी की अनुमति से रैयत अपने जोतों से भिन्न भूमियों में पीने तथा अन्य प्रयोजनों के लिए अपेक्षित तालाब तथा अन्य जलाशय बना सकते हैं तथा भूस्वामी के साथ किए गए प्रबंध के अनुसार इसकी मछलियों उनकी मछलियों तथा अन्य उत्पादन का उपयोग कर सकते हैं। भूस्वामी बिना पर्याप्त कारण के ऐसे अनुमति देना अस्वीकार नहीं करेगा। अनुमति अस्वीकार होने पर उपायुक्त रैयत के आवेदन पत्र देने पर उचित निर्णय दे सकता है। धारा उनचालीस है या भूस्वामी या मूल रैयत या ग्राम प्रधान के द्वारा किसी रैयत को किसी खास तालाब में मछली मारने का प्राप्त अधिकार या सिंचाई किसी आ, के अधिकार में परिवर्तन नहीं कर सकता है। धारा चालीस है या और किसी पहाड़ी गांव में आ, किसी बंजर भूमि या रिक्त जोत में किसी गैर पहाड़िए के साथ बंदोबस्त नहीं किया जा सकता है। पहाड़ी गांव वह है जो आयुक्त द्वारा उस रूप में अभिलिखित हो। धारा इकतालीस है या और उपायुक्त कभी भी अपनी इच्छा से या तो प्राप्त आवेदन से या किसी व्यक्ति की कृषि भूमि पर अतिक्रमण करने से इस अधिनियम के प्रावधानों को बेदखल कर सकता है। धारा बयालीस है यह। आगे अध्याय पाँच के बारे में देखिए, अध्याय पाँच में यहाँ पास लगान के बारे में बताया गया है। धारा तैंतालीस से लेकर के बावन तक का प्रावधान इसमें किया गया है। देखिए, वस्तु रूप से लगान, वस्तु रूप में लगान वसूल नहीं किया जाएगा या अधि अभिस्वीकृत नहीं होगा। धारा तैंतालीस यह संशोधन उन्नीस सौ पचपन द्वारा स्थापित किया गया। इसके अनुसार भूधारक के द्वारा मुद्रा लगान चार बराबर किस्तों में किसी वर्ष के अंतिम दिन प्रत्येक तिमाही में देय होगा। भुगतान समय पर नहीं होने पर इसे उसे बकाया समझा जाएगा। धारा तैंतालीस के क में किसी भूस्वामी या मूल रैयत का हित हस्तांतरित होने पर कोई रैयत ग्राम प्रधान या मूल रैयत हस्तांतरण के बाद देय या जिनका हित हस्तांतरित हुआ हो, ऐसे भूस्वामी या मूल रैयत को सद्भाव में दिए गए लगान के लिए दायी नहीं होगी। जब तक कि हस्तांतरित लगान देने के पहले हस्तांतरित की नोटिस रैयत ग्राम प्रधान या मूल रैयत को न दे ले। धारा चौवालीस है यह। रैयत अपनी किसी जोत के लिए लगान की रकम विनिहित प्रपत्र, डाक या मनी ऑर्डर द्वारा भेजकर भुगतान कर सकता है। धारा पैंतालीस, ग्राम प्रधान मूल रैयत या भूस्वामी प्रत्येक रैयत के लगान का लेखा रखेगा। धारा छियालीस, आगे है प्रत्येक रैयत अपने चुकाए गए लगान या उसका ब्याज का रसीद भूस्वामी या उसके अभिकर्ता या ग्राम प्रधान या मूल रैयत से लगान चुकाते समय ही लेने के अधिकारी होगा। धारा सैंतालीस है यह। उपर्युक्त धारा के अधीनस्थ व्यवहार हेतु उचित लेखों के विवरण और प्रत्यर्पण सहित रसीदों के प्रपत्रों का राज्य सरकार तैयार कराएगी और ग्राम प्रधान मूल रैयत के भूस्वामी के हाथ विक्रय के लिए सभी अनुमंडल कार्यालयों में रखेगी। धारा अड़तालीस है यह। जहां रैयत का जोत हस्तांतरण योग्य है, जोत का लगान जोत का प्रथम प्रभार होगा और ग्राम प्रधान या मूल रैयत की दशा में ग्राम लगान ऐसे लगान में के भुगतान के लिए भूस्वामी या ग्राम प्रधान या मूल रैयत के जोत पर प्रथम प्रभार होगा। धारा उनचास है यह। धारा पचास विशिष्ट कारणों से लगाए लगान की कमी। देखिए, संथाल परगना में लागू किसी विधि या विधि का बल रखने वाले किसी बात से प्रतिकूल रहने पर भी उपायुक्त यदि इसके लिए राज्य सरकार द्वारा प्राधिकृत है, लिखित आदेश द्वारा किसी क्षेत्र में अभिलिखित रैयतों को जोत की गांव या वैसे रैयतों के किसी वर्ग के भूमि के जिसे संथाल परगना बंदोबस्त विनियम के प्रावधानों के अधीन बंदोबस्त पदाधिकारी द्वारा बंदोबस्त किया गया हो तो जो लगान नामावली में प्रवेश हो तो निमांकित किसी भी ऐसे या अधिकार अधिकर अधिकार पर लगान कमी कर सकता है। ठीक है, जिसमें कि यहाँ पास क ख ग दिया गया है। ठीक है, जिसमें कि क है यहाँ पास कि किसी जोत या क्षेत्र में अस्थायी रूप से बालू पड़ जाना या पानी भर जाना या वैसे जोत या क्षेत्र का भूस्वामी जिसके जोत के लिए विविध विधिवत नोटिस देने पर भी छः महीने के अंदर सिंचाई संबंधित व्यवस्था नहीं हो पाती। ग है कि उत्पादित खदानों के औसत स्थानीय मूल्य में अचानक कमी होने पर यदि कमी सात वर्षों या उससे अधिक की अवधि के लिए कम हो जाने से है, कम किए गए लगान या पूर्व के लगान से ही वह अनुपात होगा जो वर्तमान मूल्य या उस समय के प्रचलन मूल्य से होगा। धारा पचास के अधीन लगान में कम किए जाने पर लगान की और भी कमी उन्हीं कारणों से तब तक नहीं की जाएगी जब तक कि संथाल परगना बंदोबस्ती नियम के अधीन नया अधिकार अभिलेख नहीं तैयार होगा। धारा इक्यावन है या यदि कोई भूस्वामी या उसका अभिकर्ता अपने रैत या ग्राम प्रधान या मूल रैत से देन लगान के अतिरिक्त अति कुछ और वसूल करता है तो वह दंड की भागी होगा। धारा बावन है यह। आगे है अध्याय छः में, देखिए अध्याय छः, कतिपय कतिपय प्रयोजनों के लिए भूस्वामी द्वारा भूमि का अर्जन, ठीक है। धारा तिरपन, देखिए धारा तिरपन, यदि किसी गांव या गांव का भूस्वामी युक्ति या युक्त और पर्याप्त प्रयोजन के से जिसका संबंध जोत ग्राम अथवा भूस्वामी के हित से हो अथवा भवन निर्माण के लिए अथवा किसी धार्मिक, शैक्षणिक अथवा दातव्य प्रयोजन से अथवा खान खोदने, उत्पादन अथवा सिंचाई के प्रयोजन से अथवा कृषि अथवा औद्योगिक उन्नति करने के हेतु अथवा सरकार की कोई राष्ट्रीय नीति प्रभावी करने के हेतु उस ग्राम की किसी रैयत की जोत को अथवा उसके किसी भाग को अर्जन करता है या चाहे तो इसके लिए उपायुक्त के पास आवेदन दे सकता है। उपयुक्त आवेदन पर उपायुक्त उचित जांच के बाद अर्जन की कार्रवाई आरंभ करने की अनुमति दे सकता है। अर्जन का आदेश पर देने के उपायुक्त रैयत ने नाम नोटिस के जारी करने के बाद क्षतिपूर्ति के संबंध में दावों और आपत्तियों का निर्णय करेगा। वह रैयत जिसकी भूमि अर्जित की गई हो वो क्षतिपूर्ति पाने के अतिरिक्त इस बात का अधिकारी होगा कि इसका लगान उसी अनुपात में घटा दिया जाए। कब्जा करने के पाँच वर्ष के भीतर यदि भूमि का उस प्रयोजन के लिए उपयोग नहीं हो रहा हो तो जिसके लिए वह अपेक्षित था तो उपायुक्त आदेश देकर उसे संबंधित रैयत को वापस दे सकता है। आगे इसके बाद न्यायिक प्रक्रिया में चौवन से लेकर के तिरसठ के बारे में देखिए, किसी प्रक्रिया के संबंध में इस अधिनियम में प्रावधान नहीं रहने पर राज्य सरकार नियम बना सकती है। जब तक नियम न बने और न न बन जाने पर उस उनके तथा पूर्व के अधिनियम के प्रावधानों के अधीन रहकर संबंधित मामलों का निपटारा किया जाएगा। धारा चौवन है या जहां अपने जोत के लगान की वसूली के लिए किसी रैयत के विरुद्ध भूस्वामी ने कोई वाद दायर किया हो, वहां उसके विरुद्ध पह, वा पहले वाद के दायर करने की तिथि से छः मास बीत नहीं जाने तक कोई दूसरा वाद लगाना की वसूली के लिए दायर नहीं करेगा। धारा पचपन है यह।
बेदखली। उपायुक्त के आदेश के बिना कृषि भूमि से कोई व्यक्ति बेदखल नहीं किया जाएगा। जहां कोई रैयत अपने संपूर्ण जोत से बेदखल कर दिया गया हो तो उपायुक्त अपने विवेकानुसार उसे उसके निवास स्थान पर कब्जा बनाए रखने के लिए अनुमति दे सकता है। इसके लिए उपायुक्त लगान के निर्धारण कर सकता है। ठीक है, धारा छप्पन है यह। आगे है इसके बाद की अपील धारा संतावन। इस अधिनियम जब तक अन्य रूप से व्यवस्था न हो उस अधिनियम के अनुसार दिए गए प्रत्येक आदेश के विरुद्ध यदि आदेश का है यहाँ पास कि उपायुक्त के अधिकारों का प्रयोग करने वाले उपसहा उपसमाहर्ता द्वारा दिया गया हो तो अनुमंडल पदाधिकारी के पास जिसे इस संबंध में उपायुक्त के अधिकार निहित किए गए हो अपील की जाएगी। उपायुक्त को यह अधिकार रहेगा कि वह इस अपील को अपने मिसिल में अथवा उपसमाहर्ता में मिसिल के अंतरण का आदेश दे। ख है कि उपायुक्त के अधिकारों का प्रयोग करने वाले और मंडल पदाधिकारियों द्वारा दिया गया हो तो उपायुक्त के पास अपील होगा। ग है कि उपायुक्त अथवा अपर उपसमाहर्ता द्वारा दिया गया हो तो आयुक्त के पास अपील की जा सकती है। और घ है कि आयुक्त द्वारा दिया गया हो तो राज्य सरकार द्वारा नियुक्त न्यायाधिकरण के पास अपील की जा सकती है। दूसरी अपील धारा अंठावन है यहाँ पास कि पुनरीक्षीकरण के संबंध में धारा उनसठ के प्रावधानों के अधीन रहकर भी सभी दशाओं में अपील आदेश जहां नीचे के न्यायालयों के निर्णय को अभी अभिपुष्ट किया गया हो अंतिम होगा और दूसरी अपील अनुमति नहीं दी जाएगी। पर अपवाद यह है कि जहां अपर उपसमाहर्ता के अथवा उपायुक्त के ने नीचे के न्यायालय को निर्णय में परिवर्तित किया हो तो क अपील अपीलीय अधिकार से निहित अनुमंडल में पदाधिकारियों ने यदि अपीलीय आदेश दिया हो तो उपायुक्त के पास अपील की जाएगी। ख है कि यदि अपीलीय आदेश उपायुक्त अथवा अपर उपसमाहर्ता ने दिया हो तो आयुक्त के पास अपील की जाएगी। दूसरा है कि अपील करने का आयुक्त द्वारा अथवा धारा संतावन के अनुसार या पास अनुसार न्यायाधिकरण द्वारा अधिक आदेश दिया गया हो तो उसके विरुद्ध दूसरी अपील नहीं की जाएगी। देखिए आगे है इसके बाद की पुनरीक्षण के बारे में, ठीक है। देखिए धारा उनसठ के बारे में इसमें दिया गया है। आयुक्त अथवा उपायुक्त ने स्वयं प्रेरणा से अथवा अन्य रूप से आ, अपने नियंत्रण में अंतर्गत किसी न्यायालय द्वारा निर्णय किए गए किसी ऐसे मुकदमे का अभिलेख मांग कर सकते हैं जिस पर अपील न हो। किसी पक्ष के आवेदन देने पर आयुक्त ऐसा आदेश नहीं देगा जब तक कि उपायुक्त अथवा अपर समाहर्ता के पुनरीक्षण अथवा अपील करने पर उसकी सुनवाई की हो और आदेश दिया हो।
उपायुक्त लिखित आदेश देकर अपने नियंत्रण के अंतर्गत किसी अनुमंडल पदाधिकारियों को अधिकृत कर सकते हैं। वह ऐसे उपसमाहर्ता के न्यायालयों के लिए सभी निर्णय अथवा किसी एक निर्बंध में संबंध में जो उपायुक्त के नियंत्रण के अंतर्गत किसी अनुमंडल का प्रभाव रखते हो, उपधारा एक के द्वारा उपायुक्त के प्रदत्त पदाधिकार का प्रयोग करें। आगे पुनरीक्षण धारा साठ के बारे में देखिए, आयुक्त पर्याप्त कारणों से जिन्हें वे लिखित रूप में अभिलेख करेंगे किसी आदेश का जिसे उन्हें उन्होंने स्वयं अथवा उसके पूर्वाधिकारी ने इस अधिनियम द्वारा प्रदत्त किसी अधिकार के प्रयोग में दिया हो या पुनरीक्षण कर सकते हैं। दूसरा है कि आयुक्त के अधीनस्थ कोई पदाधिकारी किसी आदेश का जिसे उसने स्वयं दिया हो अथवा उसके पूर्वाधिकारी ने दिया हो तो पुनरीक्षण नहीं करेगा, पर अपवाद यह है कि लिपिक भूल अथवा अन्याय भूल चूक या शोधन जो स्पष्टतः असावधानी के कारण हो बिना पूर्वानुमति के लिए कर सकता है। क में है उपसमाहर्ता अथवा अनुमंडल पदाधिकारी की दशा में उपायुक्त का, ख में उपायुक्त अथवा अपर उपायुक्त की दशा में आयुक्त का। उपायुक्त द्वारा दिया गया आदेश अपील करने पर अथवा पुनरीक्षण करने की प्रक्रिया में अनियमितता के कारण जब तक अनियमितता के कारण न्याय की हानि नहीं हुई अथवा होने वाली परिवर्तन किया जाएगा, यह धारा इकसठ है। अपने कर्तव्य के निर्वहन करने तथा अपने अधिकारों का प्रयोग करने में उपायुक्त आयुक्त के साधारण निर्देश और नियंत्रण के अधीन रहेगा। अपर उपसमाहर्ता अनुमंडल पदाधिकारी के उपसमाहर्ता आयुक्त के उपायुक्त के निर्देशों के अधीन रहेगा। धारा बासठ है। या वादों पर रोक किसी आवे, आवेदन में जो इस अधिनियम के अनुसार उपायुक्त द्वारा संज्ञेय हो, उपायुक्त द्वारा दिए गए आदेश को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संशोधित करने या खारिज करने के लिए किसी न्याय न्यायालय में कोई वाद नहीं चलेगा और इस प्रकार का प्रत्येक आदेश अपील और पुनरीक्षण संबंधी इस अधिनियम के प्रावधानों के अधीन रहकर अंतिम होगा। धारा तिरसठ है। अध्याय नंबर सात देखिए, परिसीमा धारा चौंसठ से लेकर के छियासठ के सभी आवेदन धारा बयालीस को छोड़कर जिनके लिए इस अधिनियम में अनियंत्रण परिसीमा की कोई अवधि उपबंधी नहीं है, बात करने के प्रावधान होने पर एक वर्ष के भीतर किए जाएंगे। धारा चौंसठ। धारा चौदह में वर्णित आधार पर रैयत के लिए बेदखली के आवेदन दुरुपयोग संबंधित परिवाद की तिथि में दो वर्षों के भीतर किया जाएगा। धारा पैंसठ है यह। और आगे है कि धारा छियासठ में अपीलों को परिसीमा अधिनियम के अधीन प्रत्येक अपील जिसमें कि क है कि धारा संतावन के अधीन नियुक्ति नियुक्त न्यायाधिकरण को या आयुक्त को जिस आदेश के विरुद्ध अपील की जा रही है उस तिथि को नब्बे दिन के भीतर तथा उपायुक्त को अनु, अनुमंडल पदाधिकारी को जिस आदेश के विरुद्ध अपील की जा रही हो उस तिथि के साठ दिनों के भीतर प्रस्तुत की जाएगी। अध्याय आठ।
देखिए विविध प्रावधान धारा इसमें सड़सठ से बहत्तर तक है। धारा सड़सठ दंड के बारे में इसमें प्रावधान किया गया है। यदि कोई व्यक्ति जिसमें कि क यहाँ पास है भूस्वामी होते हुए किसी खास बांधों, आहरों, मेढ़ों, जलाशयों, डांडों, नालों, तालाब अथवा किसी अन्य जलाशयों या तालों की मरम्मत करने या उसकी रख रखाव से चुकता है या ख भूस्वामी या भूस्वामी का अभिकर्ता ग्राम प्रधान या मूल रैयत होते हुए भी इस अधिनियम या किसी विविध विधि प्रविष्ट कोई प्रथा सम्मिलित है के पालन करने में असफल हो। ग है कि भूस्वामी ग्राम प्रधान का या मूल रैयती की सहायता से किन्हीं बांधों, आहरों या मेढ़ों, जलाशयों आदि में मरम्मत करने के असफल हो तो ग है भूस्वामी या भूस्वामी का अभिकर्ता ग्राम प्रधान या मूल रैयत धारा बीस के उल्लंघन में किया गया गांव में की भूमि की कोई हस्तांतरित समक्ष पदाधिकारी को प्रतिवेदन करने में असफल हो या अंगा में है कि भूस्वामी ग्राम प्रधान की मृत्यु होने पर उपायुक्त के प्रतिवेदन करने से चुकता हो या च में है कि भूस्वामी या भूस्वामी का अभिकर्ता किसी गांव के बंजर भूमि खाली जोत अथवा किसी अन्य जोत या भूमि को गैर जमाबंदी रैयत के साथ बंदोबस्त करता है अथवा छह है कि भूस्वामी या भूस्वामी का अभिकर्ता होते हुए भी नवनियुक्त ग्राम प्रधान को जमाबंदी का या अधिकार अभिलेख की या मूल प्रमाणिक प्रतियों देने से चूकता है या ज है कि रैयत होते हुए भी पहला नंबर का कंडीशन है कि भूस्वामी या ग्राम प्रधान या मूल रैयत को किसी गांव के बांधों या आहरों, मेढ़ों, पुश्तों, डांडों आदि के मरम्मत में सहायता then, देने से चूकता है या गांव के रास्ते में पड़ाव भूमि या चारागाह अतिक्रमण करता है या तीसरा नंबर का है कि नियम के विरुद्ध गांव में कोई पेड़ काटता है या गांव के जंगल को अन्यथा विरोधित करता है तो जुर्माने की रकम दो सौ रुपये तक हो सकती है तथा अपराध के जारी रहने की दशा में प्रति दिन पाँच रुपये तक के जुर्माने का भारी होगा, सॉरी भागी होगा। दूसरा है यहाँ पास कि यदि कोई भूमि धारा बीस के उल्लंघन के गलत तरीके से हस्तांतरित की गई हो तो किसी व्यक्ति द्वारा जोती जाती हो तो उसे तीन वर्ष तक कारावास या एक हज़ार रुपये जुर्माना से या दोनों से अपराध जारी रहने की स्थिति में प्रत्येक दिन अतिरिक्त पचास रुपये की राशि दंडित किया जाएगा। ऐसे जुर्माना उपायुक्त द्वारा ऐसी जांच पड़ताल के बाद जो उपायुक्त स्वप्रेरणा या सूचना पाने पर या अपराध किए जाने की तारीख से तीन महीने के भीतर परीक्षुक परिक्षुब्ध पक्ष के अभियोग पत्र देने पर करे या लगाया जाएगा। चौथा है कि उपायुक्त के उपधारा दो के अधीन जुर्माना लगाने के किसी आदेश के विरुद्ध अपील उपायुक्त के या यहाँ होगी तथा ऐसी अपील पर आयुक्त द्वारा दिया गया आदेश अंतिम होगा।
धारा अड़सठ है इसके कि भूस्वामी पर तामील की जाने के लिए अपेक्षित प्रत्यक्ष सूचना यदि भूस्वामी की ओर से उसका तमिल तामील स्वीकार करने के लिए या उसे लेने के लिए भूस्वामी के हाथ से लिखित अधिकार द्वारा सशक्त अभिकर्ता को तामील की जाए तो इसका इस अधिनियम के प्रयोजनार्थ में उसकी उतनी प्रभावजनक होगी। देखिए आगे इसके बाद की धारा उनहत्तर के बारे में, कतिपय भूमि के अधिकार के अर्जन पर रोक। ठीक है, किसी भी विधि में या संथाल परगना में विधि का बल रखने वाले किसी वस्तु में किसी बात के रहते हुए भी क है कि धारा 20 के प्रावधानों में धारित या अर्जित भूमि में, या ख है कि सरकार के लिए या किसी स्थानीय प्राधिकरण के लिए रेलवे कंपनी की भूमि अर्जन अधिनियम अठारह सौ चौरानवे के अधीन अर्जित भूमि में जब तक कि ऐसी भूमि सरकार की या किसी स्थानीय प्राधिकार की या रेलवे कंपनी की संपत्ति रहती है, या ग है कि सरकार के सरकार के स्थानीय प्राधिकार कार के अधिकार गत के रूप में अभिलिखित या सीमांकित भूमि में जो किसी सार्वजनिक कार्य के लिए अभिहृत होती है। घ है कि ग्राम प्रधान मूल रैयत के उनके परिवारों के सदस्यों या भूस्वामी के द्वारा प्रतिधारित प्रतिजोत में या ग्राम प्रधान के सरकारी जोत चारागाह या इसमें किसी व्यक्ति के कोई अधिकार प्रोद्भूत नहीं होगा। धारा सत्तर बकायों की वसूली के बारे में। देखिए इस अधिनियम के अधीन दिए गए सभी परिव्यय ब्याज हानि या क्षतिपूर्तियों की वसूली के लिए प्रवाहित रीत के वसूली किए जा सकेंगे। धारा इकहत्तर नियम बनाने का अधिकार है, जिसमें कि पहला राज्य सरकार अधिनियम सूचना के नियम बना सकती है या पुराने अधिकार की समझौता के आघात पहुंचाए बिना राज्य सरकार धारा पाँच के रैयतों की सहमति के निश्चित करने के लिए ग्राम प्रधान को अपने कर्तव्य का संपादन करने की रीति धारा इक्कीस के उप, उपधारा एक के अधीन रैयती भूमि का हस्तांतरण प्रतिवेदन करने की रीति निबंध अधिकारों को दे प्रक्रिया शुल्क की राशि धारा तिरपन के अधीन भूमि के अर्जन पर उपबंध एवं ऐसी भूमि पर कब्जा देने की रीति पर नियम बना सकती है। धारा बहत्तर में विशिष्ट विधानों का परित्राण। ठीक है, इस अधिनियम की कोई बात संथाल परगना में लागू किसी अन्य विधि को जो इस अधिनियम द्वारा अस्पष्टता या आवश्यक विपक्ष द्वारा रद्द नहीं की जाएगी होगी या प्रभावित नहीं होगी। महत्वपूर्ण बातें देखिए यहाँ पास है कि इस अधिनियम के धारा तिरपन की आ, को छोड़कर सभी धाराओं को केंद्र सरकार द्वारा उन्नीस सौ नब्बे में छियासठवें संविधान संशोधन के करके नवी अनुसूची में डाला गया। नवी अनुसूची में सम्मिलित होने से इस कानून के केवल संसद ही संशोधन कर सकती है, न्यायपालिका इसमें हस्तक्षेप नहीं करेगी।
भू वापसी के प्रावधान। देखिए, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के अंतर्गत धारा 20 एवं धारा 42 के उपायुक्त को अवैध अंतरण एवं अवैध दखल को निरस्त करने की शक्ति प्रदान करता है। धारा 20 के उपधारा 5 के अंतर्गत उसी प्रकार के प्रावधान जोड़े गए हैं जो कि छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम की धारा इकहत्तर के क के अंतर्गत है। वास्तव में यह प्रावधान बिहार शेड्यूल एरिया रेगुलेशन उन्नीस सौ उनहत्तर में सम्मिलित किया गया है। संथाल परगना क्षेत्र के अंतर्गत दुमका, पाकुड़, राजमहल, जामताड़ा और गोड्डा जिला के सुंदर पहाड़ी और बी आर ई जोड़ प्रखंड को अनुसूचित क्षेत्रों में शामिल किया गया है और संथाल परगना क्षेत्र में भूमि के अंतरण पर रोक पूर्व में से ही लागू है। दूसरे शब्दों में कहा जाए कि छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम की तुलना में यह रोक काफ़ी प्रभावी रही। वर्तमान स्वरूप में काश्तकारी अधिनियम के धारा तेरह के अंतर्गत गैर कृषि कार्यों के प्रयुक्त होने वाली भूमि के संबंध में कोई प्रावधान नहीं है। राज्य सरकार 2016 के प्रस्तावित संशोधनों में इस धारा के अंतर्गत अब मालिक को अपने जमीन की प्रकृति बदलने के अधिकार देने का निर्णय लिया गया है। इससे अब कोई रैयती अपनी कृषि योग्य भूमि का व्यावसायिक उपयोग कर सकता है। आगे है सी एन टी तथा एस पी टी एक्ट के प्रस्तावित संशोधन के बारे में। देखिए, सी एन टी एक्ट की धारा उनचास उन्नीस सौ आठ, इस धारा के तहत सरकार की ओर से सिर्फ उद्योग और खनन कार्यों के लिए जमीन ली जा सकती थी। 2016 का संशोधित एक्ट अब सरकार उद्योग और खनन कार्यों के अलावा आधारभूत संरचना, रेल परियोजना, कॉलेज या ट्रांसमिशन लाइन आदि कार्यों के लिए भी जमीन ले सकेगी। सी एन टी एक्ट धारा इकहत्तर के क के अनुसार 1908 इस धारा के तहत एस ए आर कोर्ट में कन कंसेशन से सहारे आदिवासियों की जमीन गैर आदिवासियों को हस्तांतरित की जा सकती थी। 2016 में अब कंसेप्शन के सहारे आदिवासियों की जमीन गैर आदिवासियों को हस्तांतरित नहीं की जा सकती है। साथ ही एस ए आर कोर्ट में जमीन वापसी के मुकदमे दायर होंगे। आगे इसके बाद कि सी एन टी एक्ट की धारा 21 और एस पी टी की धारा उन्नीस सौ उनचास के एक्ट धारा तेरह, उन्नीस सौ आठ या उन्नीस सौ उनचास मालिक को जमीन के प्रकृति बदलने का अधिकार था। अर्थात जमीन की प्रकृति अगर कृषि है तो मालिक उसका इस्तेमाल कृषि कार्य के अलावा अन्य कार्यों में नहीं कर सकता था। 2016 के कैबिनेट ने इसे धाराओं में संशोधन करते हुए मालिक को जमीन की प्रकृति बदलने का अधिकार देने के निर्णय लिया। इससे अब कोई जमीन मालिक अपनी कृषि योग्य जमीन का व्यावसायिक उपयोग कर सकेगा, इस जमीन पर मकान, दुकान आदि निर्माण कर सकता है। ठीक है, यद्यपि वर्ष दो हज़ार सत्रह में उपर्युक्त संशोधन सरकार द्वारा वापस ले लिया गया है। आगे है कि अन्य राज्यों में भूमि संबंधित कानून के बारे में देखिए, पहला है यहाँ पास बिहार के बारे में। देखिए, बिहार की भूमि व्यवस्था ब्रिटिश शासनकाल में तीन प्रकार की थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा शुरू की गई स्थानीय भूमि व्यवस्था समस्त भूमि के बड़े भूभाग पर लागू थी। कुछ क्षेत्र में भूमि का प्रावधान प्रबंधन अस्थायी रूप से कुछ निश्चित समय के लिए किया जाता था। कुछ ऐसी भूमि भी थी जिसका प्रबंध पूर्णतः सरकार के द्वारा किया जा, जाता था। ऐसी भूमि खास महाल के नाम से जानी जाती थी। 1938 में बिहार में कृषि आयकर कानून बनाया गया। उन्नीस सौ पचास ईस्वी में बिहार में भूमि सुधार कानून लाया गया, जिसके अधीन जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में बिहार में समस्त भूमि पर आ, सरकार का स्वामित्व हो गया। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में रियासत काश्तकारी अधिनियम आया। इस अधिनियम में एक एकड़ से कम रियासत काश्तकारों को पूर्णतः अधिकार दिया गया। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में राज्य सरकार ने भूमि हस्तबंदी कानून बनाया। ठीक है, इसके बाद है कि जिसके अंतर्गत एक व्यक्ति के पास अधिकतम नहर सिंचित भूमि आ, भी 20 एकड़ या असिंचित भूमि 20 एकड़ जमीन रखने की व्यवस्था की गई। उन्नीस सौ इकसठ की इस अधिनियम में उन्नीस सौ तिहत्तर से छिहत्तर और बिरासी में संशोधन किया गया। इस बीच में खुद के काश्तकारों को जमीन हदबंदी के बारे में आगे आने को प्रोत्साहित किया गया। ठीक है, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में पुनः काश्तकारी अधिनियम लाया गया। बिहार की भूमि व्यवस्था पर अठारह सौ पचासी ईस्वी के बिहार काश्तकारी अधिनियम के बटाईदारू कानून कानून का भी गहरा प्रभाव पड़ा है। ठीक है, बिहार सरकार के द्वारा बटाईदारी अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन में लागू किया गया। इस अधिनियम के अनुसार अगर कोई बटाईदारी किसी जमीन को 12 साल से लगातार जोत रहा है तो उस जमीन पर उसका बटाईदार का अधिभोगाधिकार होगा। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में बिहार सरकार द्वारा बटाईदारू कानून में संशोधन किया गया। इस संशोधन के अनुसार किसी बटाईदार उस जमीन पर कोई हक नहीं होगा जिसका भूपति पाँच एकड़ सिंचित या दस एकड़ असिंचित जमीन पर अभी अधिभोगाधिकार रखता हो या भूपति अंधा, कोढ़ी या लकवाग्रस्त या पागल या विधवा या सैनिक में से कोई एक हो। आगे है उत्तर प्रदेश के जमीन संबंधित कानून के बारे में। देखिए, उत्तर प्रदेश भूमि राजस्व कानून 1901 में लाया गया था। बाद में सन 1926 तथा उन्नीस सौ उनचालीस में उत्तर प्रदेश काश्तकारी कानून बनाया गया था। उत्तर प्रदेश में भूमि सुधार के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण पहल आज़ादी के बाद तत्कालीन प्रदेश सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार कानून उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में की गई। इस कानून के अधीन किसानों के पुराने वर्गीकरण को समाप्त कर दिया गया एवं किसानों को चार नई श्रेणियों में बांटा गया। ठीक है, भूमिधर दूसरा, सिरधर तीसरा, आसामी और चौथा आदिवासी। इस कानून को उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में संशोधन किया गया। इस बीच में उन्नीस सौ तिरपन में सरकार ने भूचकबंदी अनिवार्य रूप से लागू कर दिया। आगे उन्नीस सौ साठ ईस्वी में सरकार के द्वारा भूमि हदबंदी कानून लाया गया। प्रदेश के कुल भूभागों का अधिकांश भाग कुछ ही किसानों के पास सीमित था। इस कानून के द्वारा किसी भी किसानों को एक निश्चित भूभाग ही रखने का अनुमति दी गई थी। भूमि हदबंदी में सरकार द्वारा किसी भूस्वामी को उन्नीस सौ साठ बहत्तर तक के सोलह उन्नीस और बत्तीस सैंतीस हेक्टेयर, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी के सात दशमलव तीन और अठारह दशमलव पच्चीस हेक्टेयर भूमि अधिकतम रखने का प्रावधान किया गया। उत्तर प्रदेश सरकार ने रई राजस्व संहिता दो हज़ार सोलह को लागू कर दी गई। इसके साथ ही उन्नीस सौ एक का भूमि राजस्व अधिनियम निष्प्रभावी हो गया। इस संहिता से राज्य के अनुसूचित जाति वर्ग का कोई भूपति अब बिना अनुमति के अपनी जमीन का निबंध करा सकेगा। अगर वह इस उस क्षेत्र में जिसमें कि वह भूभाग स्थित है से अलग किसी अन्य जगह में बस गया हो तो किसी जानलेवा रोग से पीड़ित हो या अपने बाद जिसका कोई उत्तराधिकारी न हो। आगे है मध्य प्रदेश के जमीन संबंधित कानून के बारे में। देखिए, ब्रिटिश शासनकाल में मध्य प्रदेश की भूमि व्यवस्था दो प्रकार की थी। प्रथम, कुछ ऐसे क्षेत्र रैयतवारी व्यवस्था थी और द्वितीय, कुछ ऐसे क्षेत्र जहां मालगुजारी वसूल करने का वसूली करने वाले को कुल मालगुजारी का 25 परसेंट कमीशन मिलता था। रैयत का अपनी भूमि पर अपना अपने वंशानुक्रम में अधिकार रहता था, लेकिन उसे भूमि हस्तांतरित करने का अधिकार नहीं था। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा वहां की भूमि व्यवस्था में सुधार करने हेतु एक भूमि सुधार कानून लाया गया। इसके तहत ग्वालियर, इंदौर, मालवा और स्टेट की जमींदारी खत्म कर दी गई। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में तत्कालीन राज्य की आ, सरकार के द्वारा ग्राम पंचायत कानून बनाया गया। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में भू भूमि राजस्व संहिता बनाई गई। इस प्रावधान से किसी भी प्रकार की लीज को प्रतिबंधित कर दिया गया। दो या दो से ज़्यादा भूस्वामियों के सहमत होने पर भू चकबंदी की व्यवस्था की गई। तत्पश्चात 1960 में भूमि हदबंदी कानून लाया गया। आगे है पश्चिम बंगाल के बारे में। देखिए, आज़ादी के बाद पश्चिम बंगाल में टेनेंसी कानून का पहला परिवर्तन 1950 के ईस्वी में वर्गारदार, ठीक है, यानी कि बटाईदार कानून के जरिए हुए, ठीक है। इसमें यह प्रावधान था कि बटाईदार और जमीन के मालिक के बीच फसल के बंटवारे को लेकर किसी भी प्रकार का समझौता हो सकता है, लेकिन यदि किसी मामले में कोई विवाद उत्पन्न हो जाए तो वैसी स्थिति में बटाईदार कुल फसल का दो बटा तीन एवं जमीन मालिक के एक बटा तीन भाग ही मिलेगा। इस कानून में जमीन मालिक को अपने किसी बटाईदार को हटाने का अधिकार था। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी के वेस्ट बंगाल स्टेटेज एक्विजिशन एक्ट पारित किया गया। इसका मुख्य लक्ष्य राज्य और रैयतों के बीच मध्यस्थों को हटाना था। उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में पश्चिम बंगाल भूमि सुधार कानून लाया गया। इसके तहत यह प्रावधान रखा गया कि कोई भूस्वामी अपनी भूमि पर खेती करने के लिए काश्तकारों से जमीन वापस ले सकता है, लेकिन काश्तकार के पास अगर एक हेक्टेयर से कम जमीन हो तो ऐसी परिस्थिति में भू वापसी का प्रावधान संभव नहीं होगा। इस कानून में यह प्रावधान भी किया गया कि दो या दो से ज़्यादा जमीन मालिकों को सहमत होने पर भूमि की चकबंदी की जा सकती है। उन्नीस सौ इकहत्तर के संशोधन से भूमि हदबंदी की और भी कम करके उसे प्रति परिवार के आधार पर कर दिया गया। ठीक है, उन्नीस सौ छियासी के संशोधन से हदबंदी को सभी प्रकार की ज़मीनों के लिए लागू कर दिया गया। अब कोई भी परिवार कृषि एवं गैर कृषि सभी प्रकार के ज़मीनों को मिलाकर हदबंदी से ज़्यादा अपने पास नहीं रख सकता है। आगे है उड़ीसा के बारे में। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा स्टेट एवोल्यूशन एक्ट लाया गया। इस अधिनियम के द्वारा सरकार एवं रैयत के बीच मध्यस्थ की भूमिका को खत्म कर दिया गया है। 1960 ईस्वी में राज्य सरकार के द्वारा भूमि सुधार अधिनियम लाया गया। इस अधिनियम से एक फसलों भूमि को जोतने वाले काश्तकारों एक निश्चित समय सीमा तक भूस्वामी के द्वारा बेदखल न करने का प्रावधान रखा गया। किसी गरीब काश्तकारों को भूमि पर मालिकाना हक के लिए काश्तकारों की मदद व्यवस्था की गई। साझा फसल उत्पादन के लिए लीज का प्रावधान किया गया, लेकिन ऐसे साझेदार काश्तकारों के रूप में चिन्हित नहीं किए गए। इसके तहत 1960 से उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी तक आठ दशमलव जीरो नौ से लेकर के बत्तीस दशमलव तीन सात हेक्टेयर तक पुनः तक उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी के बाद चार दशमलव जीरो पाँच से लेकर के अठारह दशमलव दो एक, एक हेक्टेयर अधिकतम जमीन रखने का व्यवस्था किया गया। उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में राज्य सरकार के द्वारा पुनः एक भूमि सुधार अधिनियम लाया गया। इसके तहत रैयतों को अपने सहमत भूमि पर पूर्णतः रैयती अधिकार देने का प्रावधान किया गया। इस अधिनियम में भूमि चकबंदी अनिवार्य रूप से लागू कर दी गई थी। अतः आज़ादी के बाद भारत के विभिन्न राज्यों के भू व्यवस्था को देखने से यह स्पष्ट रूप से दिखता है कि समस्त भूमि का ज़्यादातर भाग कुछ ही भूस्वामियों के पास था। जमींदारों की व्यवस्था में सामान्य काश्तकारों का पूर्ण शोषण होता था। अतः राज्य सरकार के द्वारा अलग अलग समय में जमींदारी प्रथा के उन्मूलन की घोषणा और भूमि हदबंदी लागू करने का सरकार और काश्तकारों के बीच मध्यस्थों को खत्म करने का प्रावधान लाना और रैयतों को पूर्णतः अधिकार आ, आ, किया जाना, भूमि चकबंदी को लागू किए जाने का प्रावधान किया गया। तो दोस्तों ये वाला जो पार्ट है ये झारखंड सामान्य ज्ञान का सबसे टफेस्ट पार्ट है। तो उम्मीद है कि आप इस वीडियो को आ, दो चार बार रिवीजन करें, आ, बाद में यह आपको अवश्य समझ में आएगा, क्योंकि ये रिवीजन वीडियो था इसलिए हम लोग फटाफट इसको सिर्फ पढ़ते आए हैं। ठीक है, तो उम्मीद है कि हम लोग झारखंड के अगली जो सीरीज लेकर के आएंगे उसमें आपको बेस्ट तरीका से समझ में आएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।